Good morning to all. क्या ऑडियो वीडियो क्लियर है? सबसे पहले ये बता दो फटाफट से। हाँ जी शिवांग, ज्ञान की पूरी प्राप्ति। ठीक है, आज हम ज्ञान से ज़्यादा थोड़ा सा स्टैंड अप कॉमेडी करेंगे इधर, ठीक है, क्योंकि हर टाइम यार हैवी नहीं हो सकते हम, कभी कभी हमें चीज़ों को सीखना होता है तो फन वे में सीखना होता है। अ वेरी गुड, क्या चल रही है? मॉर्निंग है, हाँ इट्स मॉर्निंग। आजकल इतना ज़्यादा बैक टू बैक चलता रहता है बैठ, ठीक है, कभी कभी हो जाता है। So a very good morning to all of you, बहुत बहुत स्वागत है आपका studyiq के यूट्यूब चैनल पे। I am Chandan Sharma, your faculty, right. History का फैकल्टी हूँ मैं, बट ठीक है, कभी कभी current affairs, mostly current affairs भी दे दिए जाते हैं, राइट। सो <clears throat> कल बड़ा ना हमने फ़न किया पेड क्लास में, पी टू आई की जो शाम की क्लास है ना, तो उसमें हम लोग वैदिक लिटरेचर को डिस्कस कर रहे थे, और वो कब वैदिक लिटरेचर थोड़ा उसकी डिस्कशन फिलोसॉफिकल डिस्कशन में कन्वर्ट हो गई तो पता ही नहीं चला। It was really very enriching experience, right. जो वार्तालाप होता है, टू वे कम्युनिकेशन हो पाती है हमारी, right, that was also quite enriching, right. So I was actually under impression कि इंग्लिश में, क्योंकि जैसे एक क्लास चल रही थी, इंग्लिश बैच था, तो वहाँ पर ना I was a little bit worried कि यार वैदिक लिटरेचर में बहुत सारे संस्कृत के शब्द आएंगे, ठीक है, हिंदी की नॉलेज बाइलिंगुअल में उसको समझाना थोड़ा सा आसान रहता है। But I was really happy कि English batch also it was very quite receptive about all the things और बहुत अच्छे से समझ आया। इवन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हमने जितने डिस्कस किए फ्रॉम वैदिक एज, राइट, तो वो भी काफ़ी लोगों ने क्लियर कर लिया, right. So I was motivated after that lecture so much that I decided कि जो स्टार्टिंग में बहुत पहले हम Indian Express में करते थे ना, जिस तरीके से articles cover, right, specially C Raja Mohan साहब के, तो वो कुछ वैसा ही प्रोसेस आज यूज़ करने जा रहे हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं स्ट्रेट अवे, ठीक है। आर्टिकल्स दोस्तों थोड़े कम होंगे क्योंकि <clears throat> आपको ये चीज़ समझनी होगी कि सभी आर्टिकल्स तो वैसे ज़रूरी होते भी नहीं है, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स पे ही हमारा फोकस रहना चाहिए। अब ठीक है ऑडियो, मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स के ऊपर हमारा फोकस रहना चाहिए और उसमें भी आ, अगर सुबह सुबह सेशन चाहिए तो यार थोड़ा सा तो ट्रेड ऑफ होगा, ठीक है, बट क्योंकि करंट अफेयर्स एक कंटिन्यूस प्रोसेस है तो डेफिनेटली हम चीज़ों को अच्छे से समझ जाते हैं, ठीक है। तो रोज़ के रोज़ जब हम चीज़ों को पढ़ते हैं, समझते हैं, तो अच्छे से सारे मुद्दे पता लग जाते हैं। जैसे मराठा रिजर्वेशन के ऊपर कल एक आर्टिकल आया था, हमने नहीं किया तो क्या हो गया, कौन सा हमें गंगा जाके स्नान करना पड़ेगा पाप धोने के लिए। आज एक आर्टिकल आया, उसको पढ़ लिया, उससे पता है, उससे कल की काफ़ी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। तो अब इसको समझिए, अब हम पहले मुद्दे से स्टार्ट करते हैं। मुद्दा कॉन्ट्रोवर्शियल है बट मैं कंट्रोवर्सी क्रिएट करना नहीं चाहता, इसको बड़े न्यूट्रल तरीके से हमने समझना है, ठीक है। एक आईएएस ऑफिसर की तरह इस पूरे मुद्दे को समझना है। एंड <clears throat> वन सेकेंड, दिल्ली की ना एयर पोल्यूशन काफ़ी ज़्यादा हो चुकी है, I think we need to have air filters here. ठीक है, चलो मुद्दे को हमने समझना है एक आईएएस एस्पिरेंट के पर्सपेक्टिव से, जहां पर हमें ये क्लैरिटी होनी चाहिए कि यार रूट कॉज क्या है किसी भी इशू का। रूट कॉज को समझकर जात पात से ऊपर उठकर, राइट, जनहित में, राष्ट्रहित में हमें निर्णय लेने होते हैं। ठीक है, तो इसके डिस्कशन की शुरुआत करते हैं। और अगर आपको पीडीएफ्स चाहिए, टेलीग्राम के ऊपर ये चैनल है, इसको ज़रूर ज्वाइन करना है, ये ज़रूरी है इसको ज्वाइन करना, ठीक है। टाइम टू टाइम में और भी कई इंपॉर्टेंट चीज़ें, आपके मेंस के आंसर के फॉर्डर मटेरियल, कुछ मेंस के मॉडल आंसर्स, राइट, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिलेंगी। इसी के साथ इंस्टाग्राम पे I am here, do connect with me, I will be very happy to stay connected with you guys. And these are the QR codes जिनको स्कैन करके भी आप मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हैं, ठीक है। एंड स्टार्ट uh, करने से पहले फटाफट एक इन्फॉर्मेशन कि हमारे न्यू बैच स्टार्ट हो रहे हैं UPSC IAS प्रिपरेशन के लिए, राइट। तो इंग्लिश, इंग्लिश एंड हिंदी, ये तीन अलग अलग लैंग्वेजेस में हम बैच ऑफर करते हैं। हिंदी शुद्ध हिंदी माध्यम में, ठीक है, वहां पर इंडियन पॉलिटी Governance नहीं, राज्य व्यवस्था, इस तरह की टर्मिनोलॉजीज यूज की जाती हैं, किताबें हिंदी में, कंटेंट हिंदी में, सब कुछ हिंदी में, right. English batch is the most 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 demanded batch, right. जिस तरह से हम यहाँ पर Indian Express में डिस्कशन कर रहे हैं, बायलिंगुअल में एक्सप्लेनेशन हो रही है, लेकिन जो कंटेंट है वो आपको आपकी मनपसंद भाषा में मिल जाएगा, ठीक है। हिंदी में चाहिए तो हिंदी में भी मिल जाएगा। इंग्लिश में जनरली स्टूडेंट्स, यहाँ के स्टूडेंट्स प्रेफर करते हैं, राइट। इसकी क्लासेस 15 नवंबर से स्टार्ट हो रही हैं, टाइमली एनरोल कर लेना ताकि पहली कुछ क्लासेस बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं वो मिस ना हो जाए। और प्योर इंग्लिश बैच, ठीक है, यहाँ पर <clears throat> और यहाँ पर भी, ठीक है, दोनों में आ, हम इंक्लूडेड हैं, राइट। तो ये 17 नवंबर से स्टार्ट हो रही है, शाम छः बजे की क्लासेस रहेंगी। CSLIVE कोड का इस्तेमाल करने से आपको हाईएस्ट सर्वश्रेष्ठ डिस्काउंट मिल जाएगा। हैविंग सेड that, चलो पहले आर्टिकल को अब करते हैं discuss. Moment of reckoning. Reckoning क्या होता है, किसी को पता है मतलब रेकनिंग का, राइट? मुझे लग ही रहा था that someone will ask the meaning of reckoning. So actually <clears throat> इस चीज़ को बताने के लिए मैं आपसे वो सभी को सबसे पहले ये कहूँगा कि सी, अगर आप एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, जो मेरे पास गरीब सा फ़ोन एंड्रॉयड, ठीक है, रियलमी का रखा हुआ है, तो यहाँ पर एक ऐप आती है नोन एज, ये देखो वर्ड वेब, इस तरह की ऐप है। यहाँ पर हम टाइप करेंगे R E C K O N I N G, right, okay. तो यहाँ पर हमें देखो कई सारे मीनिंग्स मिल गए, ठीक है। I hope you can see this, right. तो रेकनिंग का मतलब होता है problem solving that involves numbers of various numbers और क्वांटिटीज। तो मोमेंट ऑफ रेकनिंग का क्या मतलब हो गया यहाँ पर, right? Calculation, good good good, Rahul ने सही बताया, ठीक है। Actually not just calculation, calculation to solve something, ठीक है, calculation to solve something, right. ये आर्टिकल लिखा है गिरीश कुबेर ने और इसका सीधा सीधा संबंध हमारे GS1 सोसाइटी के साथ बन जाता है, Social Issues के साथ बन जाता है, इसी के साथ Governance के साथ भी कहीं ना कहीं इसका सीधा संबंध बनता है।
राइट। तो sociology students, how many of you are sociology students? Sociology students के लिए आर्टिकल बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि जो आपका कास्ट का टॉपिक आता है खासकर पेपर टू के अंदर, वहाँ पर डोमिनेंट कास्ट का एक टॉपिक आप पढ़ते हैं, तो उस लिहाज से Maratha reservation and Maratha quota, ठीक है, ये आपको नॉलेज इसकी होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर Moment of Reckoning जो है वो रेकनिंग है कि मराठा रिजर्वेशन को लेकर जो एक <clears throat> विवाद उत्पन्न हो रहा है और उसके ऊपर जो एजिटेशंस हैं वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग हो रही हैं, तो वो सोल्यूशन उसका कहाँ पर लाई करता है, इसके बारे में यहाँ पर चर्चा की गई है। लेकिन अगर किसी चीज़ का हमने सोल्यूशन निकालना है तो सबसे पहले प्रॉब्लम को समझना ज़रूरी है और ये प्रॉब्लम क्या है इसको एक्सेप्ट करना भी ज़रूरी है। कई बार क्या होता है कि <clears throat> अफसर लोग भी और पॉलिटिशियंस लोग भी क्या कहते हैं कि प्रॉब्लम चल रही है, हाँ जी हाँ जी सब चंगा सी, ऐसा ज़रूरी नहीं होता, प्रॉब्लम होती है उसको ठीक करना ज़रूरी है, राइट। तो यहाँ पर हमें प्रॉब्लम समझनी पहले, ठीक है। तो प्रॉब्लम क्या है बेसिकली कि मराठास रिजर्वेशन की डिमांड कर रहे हैं, ठीक है, due to perceived deprivation. Perceived deprivation का मतलब कि उनको लग रहा है कि वो पिछड़ते जा रहे हैं, ठीक है, पीढ़ी दर पीढ़ी उनका पतन होता जा रहा है, वो डाउनफॉल होता जा रहा है, तो इसलिए उन्हें लगता है कि रिजर्वेशन उनकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकती है। लेकिन अगर हम मराठास के कुछ डेमोग्राफिक डाटा को देखें, ठीक है, यहाँ पर थोड़ी सी रेकनिंग करें, तो यहाँ हमें पता लगेगा कि Marathas in Maharashtra they are actually strongest of all communities. इस वक्त चीफ मिनिस्टर कौन है महाराष्ट्र के, डिप्टी चीफ मिनिस्टर कौन है, कैबिनेट में 29 मेंबर्स कौन कौन है, सब कौन से बिलोंग करते हैं, मराठा कम्युनिटी से, ठीक है। ग्यारह इनके 16 स्टेट चीफ मिनिस्टर्स रह चुके हैं आज़ादी के बाद, लगभग सोलह चीफ मिनिस्टर्स ने अलग अलग टाइम पीरियड निकाला हुआ है। तो 11 चीफ मिनिस्टर्स ये मराठा कम्युनिटी को हमेशा बिलोंग किए हैं। अभी के चीफ मिनिस्टर एकनाथ शिंदे और डिप्टी चीफ मिनिस्टर पवार साहब, राइट, ये भी मराठाज हैं, राइट। कैबिनेट के उनतीस मेंबर्स ये मराठाज हैं। ज़्यादातर जो इनके एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन हैं जैसे कि the most famous DY Patil university, ये कौन फंड कर रहा है इनको, कौन इनको रन कर रहा है, मराठास, राइट। तो मराठास क्लियरली एक डोमिनेंट कम्युनिटी है, ऐसा नहीं कि ये बैकवर्ड कम्युनिटी है, ऐसा नहीं कि ये बहुत ज़्यादा पिछड़े हुए लोग हैं, इनको इनके लिए पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन करने की जरूरत पड़ेगी, राइट। लेकिन कुछ तो ऐसा हो रहा है महाराष्ट्र में जिसकी वजह से यहाँ पे इनकी कम्युनिटी, मराठास की कम्युनिटी एक्चुअली रिजर्वेशन चाह रही है और लगातार जैसे जैसे दिन आगे बढ़ रहे हैं they are basically feeling even more desperate, right. तो ये क्या प्रॉब्लम है, क्यों ऐसा हो रहा है? तो इसके लिए देखो दो चीजें हैं। इस आर्टिकल का जो बेसिक क्रक्स है ना वो दो एस्पेक्ट्स में डिवाइड किया हुआ है। पहला कि मराठास आखिर कोटा क्यों चाह रहे हैं, ऐसा क्या हो गया पिछले इतने सालों में कि इनको कोटा की जरूरत पड़ गई, और ये चीजें तो अभी भी हैं, ठीक है, तो कोटा की डिमांड ये क्यों बढ़ रही है। दूसरी चीज, गवर्नमेंट रिलक्टेंट क्यों है, गवर्नमेंट को ऐसी क्या प्रॉब्लम है, राइट। रिजर्वेशन कई बार इन्होंने दिया है गवर्नमेंट ने, ठीक है, अभी फिर से दे दो मराठा को, उसमें क्या दिक्कत है, राइट। तो यहाँ पर गवर्नमेंट क्यों रिलक्टेंट है?
ये चीज़ें हम एनालाइज करेंगे। तो देखो जो प्रोसेस है ना, प्रोसेस कुछ ऐसा है कि अगर हमने इसको रूट कॉज इसका समझना है तो हमें पूरे के पूरे मुद्दे को ब्रेक करना पड़ेगा और जाना पड़ेगा मराठास की हिस्ट्री में। अगर हम इतिहास के पन्नों को पलट कर देखें तो मराठास क्या होते थे, कौन होते थे मराठास? मराठास मराठास एक तरीके से एग्रीकल्चरल क्लास को बिलोंग करते थे, ठीक है। पीस टाइम जब जंग नहीं चल रही तो इनके पास लैंड्स होते थे, वहां पर हल जोतते थे, लैंड की प्रोडक्टिविटी आती थी, प्रजा का पालन पोषण होता था, राइट, और अपना भी इनकी आमदनी आती थी वहां से और गुजारा चलता था, राइट। तो एग्रीकल्चर पीस टाइम्स में एग्रीकल्चर। अच्छा, how many from Maharashtra and how many from Maratha community? ठीक है यार, यहाँ पर जो डिस्कशन होने जा रही है ना, ऐसा लग सकता है कि कंट्रोवर्शियल डिस्कशन होगी, बट एक्चुअली बिल्कुल कंट्रोवर्शियल नहीं होगी। इवन आपको भी समझ लगेगा कि Maratha reservation, why is it, why the demand is becoming more and more, right, और क्या इसमें चैलेंजेस हैं, ठीक है। तो अगर इन्फॉर्म्ड डिसीजन या इन्फॉर्म्ड मोबिलाइजेशन आपने करनी है तो things here can help you, right. So I know quite a lot of you are from Maharashtra, ठीक है। टेलीग्राम पर भी मुझे मैसेजेस आते रहते हैं, कई लोगों के साथ तो मराठी में ही कॉन्वर्सेशन होती रहती है, राइट। बट मेरी मराठी उतनी अच्छी नहीं है यार। My brother he did his MBBS from Nagpur, so that is why उसको मराठी आ गई, उसने थोड़ी सी मुझे सिखा दी, बस उतनी उतना ही आता है, ठीक है। हाँ जी, बहुत बढ़िया अजय, ठीक है। अजय कह रहे हैं कि I am Indian, ठीक है अजय मैं भारतीय हूँ, ज़्यादा शाना नहीं बनना, ठीक है, डोंट बी ओवर स्मार्ट, ठीक है। I am Indian, ठीक है, मैं भारतीय हूँ। आप स्मार्ट बन रहे हो, अब मैं ओवर स्मार्ट बनता हूँ, मैं भारतीय हूँ। भारत में एक जगह है पंजाब, तो वहाँ से बिलोंग करते हैं, तो मैं पंजाबी भी हूँ, ठीक है। चलो <clears throat> डिस्कस करते हैं, ठीक है। बड़ी ही बहुत बड़ी बात कर दी अजय, इंडियन, ठीक है, भारतीय, ठीक है, भारतीय। चलो देखो, पीस टाइम में एग्रीकल्चर करते थे और वॉर के समय पर जो रीजनल प्रिंसेस होते थे, राइट, उनको सपोर्ट करते थे, उनकी आर्मीज में सर्व करते थे, ठीक है। अब आज़ादी के बाद और जब बेसिकली ब्रिटिश राज आ गया, ठीक है, और आज़ादी के बाद एग्रीकल्चर, क्योंकि वॉर टाइम तो उस तरह से है नहीं, तो एग्रीकल्चर काम आराम से चल रहा है, राइट। और एग्रीकल्चर में एम एस स्वामीनाथन और इंदिरा गांधी के समय पर जो ग्रीन रेवोल्यूशन का फ़ायदा मिला, उसने एग्रीकल्चर को काफ़ी ज़्यादा रेम्यूनरेटिव बना दिया, ठीक है। एग्रीकल्चर से काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिलना स्टार्ट हो गया। और ग्रीन रेवोल्यूशन, एक चीज़ मुझे बताओ, ग्रीन रेवोल्यूशन में वो क्या चीज़ है जिससे कि एग्रीकल्चर को रेम्यूनरेटिव बनाया जा सकता है? कोई बता सकता है दो तीन चीज़ें? एनीवन? दो तीन चीज़ें ये हैं, high yielding variety of seeds, ठीक है, और उन सीड्स के लिए Delhi air pollution, anyways, उन सी उन हाई यील्डिंग वैरायटी सीड्स के अच्छे से कल्टीवेट करने के लिए हमें चाहिए होता है pesticides, fertilizers and various other things, और हाँ इरिगेशन भी चाहिए। और यहाँ पर अगर हमें इकोनॉमीज ऑफ स्केल को इंश्योर करना है, इकोनॉमीज ऑफ स्केल का मतलब क्या है कि जहाँ पर आपकी लागत कम है लेकिन आउटपुट अच्छी खासी है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, छोटी सी एग्जाम्पल देते हैं, ठीक है। मैंने मान लो समोसे की दुकान शुरू की, ठीक है। समोसे की दुकान पे एक तरफ मेरे पास सिर्फ बीस ही लोग आ रहे हैं, ठीक है, और ये दो दो समोसे खाते हैं, तो मुझे पर डे चालीस समोसा बनाना है। अब चालीस समोसा बनाने के लिए मेरी गैस लगेगी, ठीक है, लेट से तीन किलो की गैस लग रही है, ठीक है, कुछ मेरा ऑयल लगेगा, कुछ मेरा मैदा लगेगा, कुछ आलू लूँगा, राइट। तो ऑयल मेरा दो किलो ऑयल लग रहा है, ठीक है, मैदा मेरा एक किलो लग रहा है, और ये क्या था, पोटैटो, आलू, ठीक है, ये भी पॉइंट फाइव के जी लग रहा है, राइट। तो इसमें इसकी अगर वैल्यू निकालूं तो लेट से मेरा हज़ार रुपये का खर्चा हो रहा है, ठीक है। अब हज़ार रुपये के खर्चे में समोसे सिर्फ चालीस चाहिए, लेकिन यही हज़ार रुपये के खर्चे से मैं एक्चुअली सौ समोसे भी बना सकता हूँ, क्योंकि गैस तो चल ही रही है, ठीक है, कढ़ाई का साइज भी मेरा अच्छा खासा है, तेल भी है वहाँ पे, तो बस मैदा मैदा भी ठीक ठाक है, थोड़ा सा और उस एक समोसा बना के उसमें तलना ही तो है, राइट। तो हज़ार रुपये की लागत से मैं समोसे थोड़े से और बना सकता हूँ, राइट। तो क्योंकि अगर सिर्फ चालीस ही लोग आ रहे हैं तो ये बिजनेस जो है मेरा इतना ज़्यादा रेम्यूनरेशन मुझे नहीं देगा। यहीं अगर मेरे पास <clears throat> अस्सी लोग आ जाए, राइट, और दो दो समोसे ले, तो उनको केटर किया जा सकता है, इसी हज़ार रुपये में इनको केटर किया जा सकता है। यानी कि ज़्यादा क्लाइंट बेस होने से मेरा जो धंधा है वो मुनाफे वाला हो सकता है, ठीक है। अब लैंड के अंदर ग्रीन रेवोल्यूशन के बाद जो बीज आया और ग्रीन रेवोल्यूशन के बाद जो एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस आई, उसमें सीधा सीधा फंडा था कि जिसकी लैंड होल्डिंग का साइज बड़ा होगा उतना ही ज्यादा उसको फायदा होगा, क्योंकि जो इनपुट कॉस्ट है वो डिवाइड सी हो जाती है और लार्जर लैंड होल्डिंग की वजह से जो आउटपुट है वो काफी वास्ट आती है, ठीक है। Green revolution actually it supports it supports larger land holdings. क्या ये बात सबको समझ आ गई? ठीक है, अगर किसी की लैंड होल्डिंग छोटी है, ठीक है, तो उसकी इनपुट लगेगी लेकिन उसको आउटपुट उतना नहीं मिलेगा। लेकिन अगर उसकी वही लैंड होल्डिंग चार गुना बड़ी हो गई, ठीक है, तो इनपुट शायद उतनी ही लगे लेकिन आउटपुट उसकी काफी बड़ी आ गई, राइट। तो ग्रीन रेवोल्यूशन में लार्ज लैंड होल्डिंग होना बड़ा ही जरूरी था इसका फायदा लेने के लिए। अब जब ग्रीन रेवोल्यूशन <coughs> स्टार्टिंग में आई थी, ठीक है, जब न्यू ग्रीन रेवोल्यूशन ताजी ताजी आई थी, तब तक तो सब कुछ काफी अच्छा चल रहा था, एग्रीकल्चर काफी रेम्यूनरेटिव बन गया, सब चंगा सी, सब बढ़िया था, ठीक है, इंदिरा गांधी की जय जयकार हो रही थी। लेकिन ग्रेजुअली क्या हुआ, अब देखो मराठास की बात करते हैं। ये है एक मराठा कपल, ठीक है, एक मराठा कपल है, राइट, अच्छा खासा जमीन, अच्छी खासी लैंड, अच्छी खासी रेम्यूनरेशन, ठीक है, तो शादी के लिए रिश्ता भी बड़े आराम से मिल गया, राइट, शादी हो गई। अब इनके हुए तीन बच्चे, ठीक है। तो जो पापा जी की बड़ी सी लैंड थी, ठीक है, तीन बच्चों ने क्या किया कि जमीन तो है ही हमारी, राइट। यहाँ इवन ये सेम चीज़ ना हरियाणा में भी होती है, जैसे मराठा आंदोलन मराठा कोटा का चल रहा है ना, हरियाणा में भी आपको पता है जाट कोटा के लिए एक आंदोलन हुआ था कुछ साल पहले, तो सेम सिचुएशन सेम है, ठीक है, रीजन्स अलग अलग हो जाते हैं। तो पापा जी की जो बड़ी सी लैंड थी, अब इसमें बच्चों को पता है कि लैंड तो है ही है, ठीक है, मन्ने जमीन तो है ही है, राइट, तो हमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, हम इसी को प्रोडक्शन प्रोडक्टिविटी इसकी बढ़ाते रहेंगे, घर चलता रहेगा, राइट। लेकिन जहां पापा जी की एक ही बड़ी सी ज़मीन थी, अब तीन बच्चे हो गए, इनमें क्या ज़मीन डिवाइड हो जाएगी, ठीक है। अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा, अभी भी रेम्यूनरेशन अच्छी है, एग्रीकल्चर से अच्छा खासा पैसा आ रहा है। अब इनके भी तीन तीन बच्चे, कि पापा जी के तीन थे, हम हम क्यों एक करें, हम क्यों दो, हम भी तीन करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर इनके भी तीन तीन बच्चे, अब यहाँ पर टोटल नौ बच्चे। अब जब ये जनरेशन आई, ठीक है, पहली पीढ़ी, दूसरी पीढ़ी, तीसरी पीढ़ी, तीसरी पीढ़ी ने भी यही देखा था कि हमारे बाप दादा करते तो एग्रीकल्चर ही थे, घर पे सारा एग्रीकल्चर वाला माहौल चल रहा है, इनको क्लाइमेट, सॉइल, एग्रीकल्चर के बारे में एक यूपीएससी एस्पिरेंट से शायद ज़्यादा ही नॉलेज होगी, ठीक है, घर पे सब कुछ यही सब चलता रहता है, तो ज़्यादा ही नॉलेज रही होगी। सो कॉन्सिक्वेंटली यहाँ आते आते ये जो बड़ी सी लैंड होल्डिंग होती थी दादाजी की, वो हो गई डिवाइड। जब लैंड होल्डिंग डिवाइड हो गई, ठीक है, ये हो गए कंफ्यूज कि यार दादाजी तो सही थे, उनकी हवेलियां थी, अच्छा खासा सब कुछ था, हमारे क्यों नहीं प्रॉफिट हो रहा, हमारा रेम्यूनरेशन, हमारे खर्चे क्यों बढ़ गए, इन्हें समझ नहीं लग रहा, ठीक है। और ग्रेजुअली जड़ जो थी वो थी लैंड होल्डिंग्स का साइज श्रिंक होता गया, और उसी की वजह से <clears throat> इनकी एक तरीके से, जैसे अजय ने बताया है, ठीक है, मार्जिनलाइजेशन ऑफ लैंड कह लो, वो होनी स्टार्ट हो गई, ठीक है। अब इसी के पैरेलल में एक और डेवलपमेंट चल रही है, ठीक है। Marathas who are watching this video, ठीक है, आप शायद ये रिलेट कर पा रहे होंगे कि यस, ठीक है, अनलेस एंड अनटिल इनमें से कोई, मान लो एक लड़का ये इसने गवर्नमेंट एग्जाम दिया, एसएसपी लग गया, ठीक है, अगली जनरेशन भी गवर्नमेंट एग्जाम दे रही है, या किसी ने बिजनेस कोई दूसरा स्टार्ट किया, ठीक है, तो लैंड होल्डिंग में इतना फर्क नहीं आएगा। बट <clears throat> अगर लैंड या एग्रीकल्चर ही कंटिन्यू हो रहा है तो लैंड होल्डिंग छोटी हो रही है, मुनाफा कम हो रहा है, ठीक है। पैरेलली क्या चल रहा है, पैरेलली दलित्स एंड ओबीसीज, आप जानते हैं कि रिजर्वेशन का प्रावधान है, हमें पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन करनी है, हिस्टोरिकल इनजस्टिस जो हुआ है इन कम्युनिटीज के साथ उसको दूर करने के लिए, उनकी इंक्लूसिव ग्रोथ करने के लिए उनके लिए एक पॉजिटिव एफर्मेटिव एक्शन लिया जाता है in the form of reservation, जहां पर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस और कई तरह की नौकरियों में, सरकारी नौकरियों में पर्टिकुलरली इनको रिजर्वेशन दी जाती है। तो इसमें क्या हुआ <coughs> कि एक मार्जिनलाइज्ड एग्रीकल्चरल लेबरर था कि उसकी खुद की जमीन नहीं थी, लेकिन किसी और की जमीन पर काम करके वो अपनी कुछ दिहाड़ी कमाता था। उसके बच्चे थे, रिजर्वेशन मिली, अच्छे स्कूल में पढ़ लिए, ठीक है। उसके बाद रिजर्वेशन मिली, सरकारी नौकरी आ गई, ठीक है। सरकारी नौकरी आ गई तो आप सबको पता है रिश्ते ढूंढने थोड़े से आसान हो जाते हैं, होता ना ऐसे, ठीक है। जनरली हर किसी को सरकारी नौकरी चाहिए होती है, राइट। तो रिश्ता हो गया, ठीक है। अब बच्चे हुए, इनको भी क्या रिजर्वेशन। तो अब क्या है कि लेट्स से कि जो पिता थे इनके, राइट, इन्होंने क्लर्क की पोजीशन पर सरकारी नौकरी रिजर्वेशन के थ्रू एंट्री ले ली। अब पीढ़ी का तो उत्थान ही होना चाहिए, अगली जनरेशन कहेगी कि अगर हमारे पिताजी ने यहाँ से शुरू की तो हम एक स्टेप आगे जाएंगे। इन्होंने दिया upsc, नहीं स्टेट सिविल्स, ठीक है, इन्होंने स्टेट सिविल सर्विस दिया, डीएसपी लग गए, डीवाईएसपी, राइट। और ऐसे ही पीढ़ी दर पीढ़ी इनका उत्थान हो रहा है, ठीक है। ये बिल्कुल हर केस में, मतलब एक एक फैमिली नहीं मैंने देखी, बट जनरल जो ट्रेंड बताया गया है एडिटोरियल में वो कुछ इसी प्रकार का है, ठीक है। अब यहां पर जब ये चीज चल रही है, जो मराठास हैं, ठीक है, who have been agriculture class और लैंड ओनर्स रहे हैं और ये डेवलपमेंट्स उन्हें दिख रही हैं, तो उनको रियलाइज हुआ कि यार पीढ़ी दर पीढ़ी हम पीछे रहते जा रहे हैं और एक समय पर जब एक कम्युनिटी थोड़ा पीछे होती थी तो ये आगे बढ़ती जा रही है। तो यहां पर इनको कहा, इन, इन्हें ये महसूस होना स्टार्ट हो गया कि इन्हें भी रिजर्वेशन की जरूरत है। रिजर्वेशन ही ऐसी चीज है जो इनकी हर समस्या का समाधान कर सकती है, जो इकोनॉमिक डिप्रिवेशन हो गई है, ठीक है, तो वहां पर रिजर्वेशन इसको बचाई जा सकती है। अब यहां पॉलिटिशियंस को दिखा एक अवसर, ठीक है, उनको दिखा एक अवसर, और इसमें यार कुछ गलत नहीं है। देखो डेमोक्रेसी अगर है, जनता की जो डिमांड आएगी तो पॉलिटिशियंस पॉलिटिशियंस चाहेंगे कि उस डिमांड को फुलफिल किया जाए, ठीक है, <coughs> उसी से उनको वोट मिलेगा। अगर जनता की डिमांड्स फुलफिल हो रही हैं तभी जनता पॉलिटिशियन से खुश होगी और उन्हें वोट देगी, राइट। तो ये पूरा प्रोसेस है। अब ध्यान से सुनना इस बात को। अभी मराठास का, मराठास को सिर्फ ये परसेप्शन हुई थी कि ठीक है हम पिछड़ रहे हैं, बट अभी भी देखो डोमिनेंट कम्युनिटी तो हमारी ही है, सीएम जनरली मराठास ही बनते हैं, राइट। और हर जगह पे इवन इलेक्शंस वगैरह में भी मराठास की थोड़ी डोमिनेंस रहती है, क्योंकि लैंडेड क्लास है तो जिनकी ज़मीनें होती हैं उनको काफ़ी फ़ायदा होता है। अब यहाँ पर 2014 में महाराष्ट्र में हुआ एक चेंज, जब गवर्नमेंट बदली तो सीएम किसे बनाया गया? देवेंद्र फडणवीस को। देवेंद्र फडणवीस क्या है? ब्राह्मण, राइट, या फिर इनको कह लीजिए नॉन मराठा एक सीएम बन गया। जब नॉन मराठा सीएम बना, और ये दो जगह हुआ था which I can recall very clearly, एक थे हरियाणा में मनोहर लाल खट्टर, राइट, और एक थे महाराष्ट्र में देवेंद्र फडणवीस। हरियाणा में नॉन जाट सीएम का बनना और महाराष्ट्र में नॉन मराठा सीएम का बनना, ये रिस्पेक्टिव डोमिनेंट कास्ट ने या रिस्पेक्टिव डोमिनेंट क्लास ने <clears throat> इतना वेलकमिंग होके नहीं लिया, बल्कि ये समझा कि जो हमारा एक हमारे प्रांत में, हमारे रीजन, हमारे सूबे में जो एक दबदबा होता था वो कम हो जाएगा, इकोनॉमिकली तो हम पिछड़ ही रहे हैं, पॉलिटिकली भी शायद हम पीछे रह जाएं, राइट। तो इस वजह से हरियाणा में भी आपको 2015-16 में जाट आंदोलन देखने को मिले, राइट, काफी वायलेंट भी हो गए थे वो, राइट। अब यहां पर जब <coughs> देवेंद्र फडणवीस आए तो और ज्यादा परसेप्शन ऑफ डेप्रिवेशन ये और ज्यादा स्ट्रांग होगी। इसके बाद जब देवेंद्र फडणवीस आए, अब जब सरकार बदली तो क्या करना होता है कि पिछली सरकार ने अगर कुछ गलत काम किया है उसको दिखाना है, है ना, बाहर निकाल के दिखाना है। तो BJP government usually anti corruption, उन्होंने अपना ये एजेंडा रखा कि करप्शन को हमने खत्म करना है। तो पिछली सरकार में जितने धांधलियां हुई उनको बाहर निकाला जा रहा है, ठीक है। तो एंटी करप्शन क्रूसेड के चक्कर में क्या हो रहा है कि इन्होंने कोऑपरेटिव सेक्टर को अच्छा खासा टारगेट किया, ठीक है। कोऑपरेटिव सेक्टर में काफी ज्यादा चल रही थी, काफी ज्यादा मैन हैंडलिंग उसकी हो रही थी, ठीक है, मिसमैनेजमेंट वहां पर चल रही थी, वो हाईलाइट होना शुरू हो गया। तो इस पूरे प्रोसेस में कोऑपरेटिव, ऊपर से ये भी बता दूं कि ये मराठास का <coughs> एक डोमिनेंट एरिया है जहां पर मराठास का काफी ज्यादा डोमिनेंस रहता है इस सेक्टर में, ठीक है। तो यहाँ पर मराठास को एक उनका स्ट्रॉन्ग होल्ड ब्रेक हो रहा है, ठीक है, उनकी डोमिनेंस कम हो रही है, सो कॉन्सिक्वेंटली अब वो और ज्यादा इनसिक्योर होंगी, ठीक है। क्या मैंने अभी तक कुछ गलत कहा? ये प्रोसेस है जो हुआ है, हम सबके सामने हुआ है, ठीक है, मैंने नहीं करवाया, ये अपने आप हुई हैं चीजें, ठीक है। मुझे ये बता दो, I hope I haven't said anything wrong. ये प्रोसेस पूरा चलता रहा, ठीक है, और इसमें ऐसा नहीं कि कोई जानबूझकर ये सब कर रहा है, ठीक है। <clears throat> This is but natural, this is very natural thing, right, this is very natural thing कि अगर कोई सरकार आती है, मान लो पंजाब में भी न्यू गवर्नमेंट आई है, अब वो गवर्नमेंट क्या करेगी कि पिछली गवर्नमेंट की थोड़ी सी गलतियां दिखाएगी और फिर अपना काम करके बताएगी ये देखो हमने ठीक कर दिया, ठीक है। दिस इज नेचुरल, कोई भी पार्टी आए इसका कुछ ऐसा लेना देना है ही नहीं, राइट। तो फडणवीस साहब वो कर रहे हैं जो उनको करना है, ठीक है। अगर किसी को रिजर्वेशन का बेनिफिट संविधान दे रहा है तो वो वो कर रहे हैं जो उनको करना है, राइट। और एक ये भी नेचुरल प्रोसेस है कि किसी को रियलाइज ही नहीं हुआ कि पीढ़ी दर पीढ़ी लैंड होल्डिंग का साइज कम होता रहेगा, राइट। तो ये प्रोसेसेस चलते जा रहे हैं। इन प्रोसेसेस के चलने से 20 साल 30 साल बाद ये रियलाइजेशन होनी स्टार्ट हो गई, और ये 2014 के बाद यानी पिछले दशक में ये प्रत्यक्ष रूप से अब सामने आना शुरू हो गया कि प्रॉब्लम है, अब इस प्रॉब्लम को ठीक करना जरूरी है, ठीक है। तो यहां पर फिर आंदोलन होने स्टार्ट हो गए, ठीक है। ये जब आंदोलन होने स्टार्ट हो गए <clears throat> तो उसमें 2014 में कांग्रेस एनसीपी का गठबंधन हुआ करता था, तो उन्होंने कहा कि हम आपको कोटा देंगे मराठास को, क्योंकि उन्होंने उन्होंने उनको दिख गया कि एक्चुअली ये जो क्लास है ये डेस्परेट हो रही है, ठीक है, और अच्छा खासा वोट बैंक फॉर्म करते हैं, 33% पॉपुलेशन भाई अच्छा खासा वोट बैंक होता है, राइट। आपको पता है ना कि अगर जनरल लोकसभा के जनरल इलेक्शंस में किसी पार्टी को 27-28% वोट मिल जाए ना तो वो सरकार बना लेती है केंद्र में, ये पता है ना सबको, ये डाटा आया हुआ है सुप्रीम कोर्ट में कि 27-28% वोट्स आ जाए ना एक पार्टी के पास, क्योंकि कई लोग वोट करते नहीं और बाकी वोट्स जो हैं वो डिवाइडेड से रहते हैं, तो 27-28% वोट ही चाहिए होते हैं केंद्र में सरकार बनाने के लिए, ठीक है। और 33% अगर एक कम्युनिटी पॉपुलेशन फॉर्म कर रही है तो ऑब्वियसली इनका वोट तो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो कांग्रेस एनसीपी की जो गठबंधन था उन्होंने कहा कि हम रिजर्वेशन की बात करते हैं, आपको रिजर्वेशन देंगे, लेकिन उन्होंने इतना ज़्यादा परस्यू नहीं किया। 2014 से 19 तक <clears throat> फडणवीस की सरकार रही, उनको दिख गया कि समस्या क्या आ रही है, ठीक है। उनके रिफॉर्म्स और एंटी करप्शन क्रूसेड के चक्कर में एक नया लैंडस्केप, पॉलिटिकल लैंडस्केप बदलना स्टार्ट हो गया। तो उन्होंने कहा कि ठीक है, हम मराठा रिजर्वेशन लेके आएंगे, ठीक है, मराठा रिजर्वेशन ये ले भी आए, राइट। लेकिन वो चैलेंज हो गई सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट में जब चैलेंज हुई तो उसमें कहा कि ये 50% सीलिंग को क्या कर रही है, ब्रीच कर रही है, जो इंदिरा साहनी केस में रखी गई थी। इंदिरा साहनी केस में ये लॉजिक दिया गया था कि अगर 50% से ज़्यादा आप रिजर्वेशन दे रहे हो, ठीक है, ये कौन सी सोसाइटी होती है जहां पर आधे से ज़्यादा लोग बैकवर्ड हैं, राइट। आपका रिजर्वेशन का कहीं तो लिमिट रखनी पड़ेगी ना, कि आपको कुछ तो मेरिट के लिए रखना पड़ेगा, ठीक है। तो उन्होंने कहा कि 50% एक जस्टिफाइड है कि 50% के अंदर अंदर आप रिजर्वेशन रखो जिसके लिए भी रखनी है, कि अगर मराठास के लिए रखनी है तो कहीं ना कहीं ओबीसी की कम होगी या एससी एसटी की कम होगी, डिपेंड करता है, ठीक है। और ये जो वर्डिक्ट आया ये आया उद्धव ठाकरे के टाइम पर, जब वो सीएम बन गए थे, ठीक है। 19 में इस चीज़ का फायदा नहीं हुआ, उद्धव ठाकरे के टाइम पर ये वर्डिक्ट आया। और यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर वही पॉलिटिकल बिकरिंग होनी स्टार्ट हो जाती है कि यहाँ पर <clears throat> ब्लेम किया गया कि उद्धव ठाकरे की गवर्नमेंट जस्टिफाई नहीं कर पाई सुप्रीम कोर्ट के सामने प्रॉपरली, ठीक है। और उद्धव ठाकरे का कहना है कि पॉलिसी बनी ही थोड़ी उस तरह से थी, क्या करते, राइट। तो ये अब आपस में ब्लेम गेम, वही जो बात होती है वो चलती जा रही है। मीन वाइल उद्धव ठाकरे कि आपको पता है तख्ता पलट भी हो गया, वहाँ पर एकनाथ शिंदे और कुछ एमपीज ने, एमएलएज ने पार्टी छोड़ दी, अलायंस छोड़ दी और उन्होंने दूसरी पार्टी ज्वाइन कर ली, ठीक है। तो इस बीच अब क्या है, <clears throat> उद्धव ठाकरे सीएम नहीं रहे नाउ, ठीक है। और ये इमेजेस मैंने नहीं बनाई भाई, ये कार्टूनिस्ट हैं, ये न्यूज़पेपर्स में आती रहती हैं, ठीक है, तो वहाँ पर ये इमेजेस आती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि उद्धव ठाकरे अब सीएम नहीं रहे और उनको ये पता है कि वो सीएम इसलिए नहीं रहे क्योंकि एक तरीके से उस टाइम पे जब वो सीएम थे तो ऑपोजिशन यानी बीजेपी, उन्होंने अच्छा खासा प्रोपेगेंडा और अच्छा खासा मोबिलाइजेशन की लोगों की, जिससे कि ये दिखा कि ये मराठा कोटा की पॉलिसी को सुप्रीम कोर्ट में जस्टिफाई नहीं कर पाए प्रॉपरली, ठीक है, और इस वजह से काफ़ी लोग अगेंस्ट हो गए उनके। अब जब वो ऑपोजिशन में है उद्धव ठाकरे खुद, अब वो सेम चीज़ कर रहे हैं, <clears throat> ठीक है, अब कह रहे हैं कि ठीक है मेरे से हो गई गलती, अब आप सरकार में हो, आप करके दिखा दो, राइट। तो इसलिए काफ़ी ज़्यादा स्पेशली एट ए टाइम जहाँ पर chief minister, deputy chief minister दोनों ही मराठाज हैं, तो मराठा जो रिजर्वेशन की डिमांड है वो थोड़ी और एग्रेसिव हो गई है और और वेहमेंटली इसकी डिमांड की जा रही है।
ठीक है, ये और वेहेमेंटली इसकी डिमांड की जा रही है। ठीक है, तो ये पूरा मुद्दा है मराठा रिजर्वेशन का। समझ आ गया सबको कि चल क्या रहा है? ठीक है, ये चीजें समझनी जरूरी हैं। ठीक है, these things are important to understand. When you understand something only then you will be able to pen it down in your answers और एसेज। <clears throat> अब हमने देखने हैं कि प्रॉब्लम तो हमें समझ लग गई कि क्या चल रहा है, ठीक है, और किसी की गलती नहीं है या किसी का कुछ ब्लेम ऐसे डाल नहीं सकते, ये प्रोसेसेस हुए हैं यार। ठीक है, और मराठास भी अगर कोई कम्युनिटी अगर उसको कभी महसूस ही ना हो कि हम एफ्लुएंट नहीं रहे, ठीक है, तो वो क्यों डिमांड करेंगे। ठीक है, there will be, मुझे लगता है कि पर है कुछ गड़बड़ तो है जिसकी वजह से जो हिथरटू, हिथरटू मतलब जो अब तक डोमिनेंट कम्युनिटीज रही थी, राइट, बिकॉज दे आर, जैसे पाटीदार्स ऑफ गुजरात, सेम हार्दिक पटेल वाला इंसिडेंट भी देख लो, ठीक है, पाटीदार्स ऑफ गुजरात वो भी डोमिनेट हुआ करते थे, लेकिन with time every passing generation उनको रियलाइज हो रहा है कि यार वो बात ही नहीं रही, अब क्या करें। ठीक है, तो रिजर्वेशन, इसलिए दो तरीके के आंदोलन हो रहे हैं, एक खुद के लिए रिजर्वेशन मांग रहे हैं, और हार्दिक पटेल का जब चला था तब उसने क्या कहा था कि खत्म ही कर दो रिजर्वेशन, ठीक है, कि मेरिट के बेसिस पे वो चीज़ ले आओ, राइट। तो अब देखो इसमें क्या हमारे पास वे फॉरवर्ड है और क्या उसमें चैलेंजेस आ सकते हैं। तो <clears throat> वाई गवर्नमेंट, मतलब मराठास को रिजर्वेशन देनी इतनी आसान क्यों नहीं है, इसका सबसे पहला रीजन है, ठीक है, सबसे पहला रीजन है कि मराठास जो है ना वो एक हेट्रोजेनस कम्युनिटी नहीं है। ठीक है, it is not a heterogeneous community. जैसे कि दलित्स की या शेड्यूल्ड कास्ट की अगर हम बात करें तो वहाँ पर जनरली पूरे इंडिया में उनकी कुछ ना कुछ पॉपुलेशन मिल जाती है। इवन पंजाब की बात भी करें वहाँ पर भी एससी पॉपुलेशन मिल जाती है, क्योंकि वर्ण व्यवस्था के हिसाब से हमारी इंडियन सोसाइटी किसी टाइम पर स्ट्रक्चर्ड हुआ करती थी, ठीक है, तो उस हिसाब से हर जगह पर वो मिल ही जाएंगे, तो उनको रिजर्वेशन देना थोड़ा ज़्यादा जस्टिफाइड और थोड़ा बेटर जस्टिफाइड है, तो इसलिए वो चीज़ करनी भी आसान है। बट मराठास में क्या है कि महाराष्ट्र के अंदर जो विदर्भ और मराठवाड़ा रीजन्स हैं, ठीक है, आपका होमवर्क मैप में आज देखना कि विदर्भ रीजन कौन सा है, मराठवाड़ा रीजन कौन सा है। यहां पर Marathas they are considered as OBCs, ठीक है, इनको कहा जाता है कुनबीस, कुनबी कम्युनिटी कहा जाता है मराठास को विदर्भ और मराठवाड़ा में, और वहां ओबीसी माना जाता है, ठीक है। जबकि वेस्टर्न महाराष्ट्र में Marathas they are dominant, quite affluent, अच्छा खासा पैसा, अच्छा खासी जमीनें अभी भी हैं, ठीक है। तो इस वजह से क्योंकि मराठास यूनिफॉर्म नहीं है, क्योंकि जब रिजर्वेशन आएगी, खुद बताओ रिजर्वेशन आ गई, मराठास हेट्रोजेनस है नहीं, there are Marathas that are affluent, there are Marathas who actually need reservation. तो अगर रिजर्वेशन आ गई वो डिफरेंशिएट तो कर नहीं पाएगी, तो ज्यादा फायदा किसको मिलेगा, एफ्लुएंट लोगों को, ठीक है। तो उस वजह से ये पॉलिसी थोड़ी जस्टिफाइड शायद ना हो पाए, ठीक है, <clears throat> ये पॉलिसी जस्टिफाइड शायद ना हो पाए। समझ आ गई ये चीज कि प्रॉब्लम क्या है, हेट्रोजेनस ना होने से क्या समस्या आएगी, क्या ये बात सबको समझ लग गई, ठीक है। तो ये समस्या है, राइट। दूसरी चीज रिजर्वेशन की बात हो रही है तो क्लियरली अगर 50% सीलिंग ब्रेक नहीं करनी, चलो ईडब्ल्यूएस के लिए वो कर दी गई थी ऑन सम आर्ग्यूमेंट्स, राइट, तो उससे ज्यादा तो नहीं हो पाएगा, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट का भी अपना एक स्टैंड है उसमें, राइट। तो जो 50% में ईडब्ल्यूएस को छोड़ दो, जो 50% है उसमें अगर हमने रिजर्वेशन देनी है तो कहीं ना कहीं किसी दूसरे का जो कहते हैं इसको रिजर्वेशन का पाए कहा जाता है, ठीक है, इट इज अ पाए, ठीक है। तो उसमें कुछ पोर्शन ओबीसी का है, कुछ एसटी का है, कुछ एससी का है, और विद इन ओबीसी भी अलग अलग कम्युनिटीज हैं। अगर रिजर्वेशन आई तो ओबीसी का शेयर ही होगा कम, एससी एसटी को तो छेड़ेंगे नहीं शायद, है ना। तो क्या आपको लगता है कि ओबीसी ये होने देंगे? नहीं होने देंगे, ठीक है। तो ओबीसी से अच्छी खासी रेजिस्टेंस मिल रही है। और अगर मराठास का वोट बैंक है, क्या ओबीसी का नहीं है? बताओ, <clears throat> क्या ओबीसी का नहीं वोट बैंक? उनका भी है, तो इनको भी नाराज नहीं कर सकती सरकार या पार्टीज, अलग अलग पार्टीज, राइट। तो ये भी एक प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है, ओबीसी से रेजिस्टेंस मिल रही है। तो इसको ठीक करने के लिए कहा जाता है कि या तो आप कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करो, कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करके जो इंदिरा साहनी जजमेंट की वजह से सुप्रीम कोर्ट ने इंटरप्रिटेशन करते हुए मराठा कोटा को रिजेक्ट कर दिया था, तो आप कॉन्स्टिट्यूशन, संविधान का ही संशोधन करके आप उस जजमेंट को इनइफेक्टिव बना दो। लेकिन अगर ऐसा किया, ये क्या खोल देगा? ये पेंडोरास बॉक्स खोलेगा, क्योंकि ये सिर्फ मराठा की बात नहीं है, ये सभी स्टेट में there is a community which is dominant, which has been dominant, ठीक है। पंजाब में क्या है? पंजाब में क्या है? आए विश्वजीत, जसकरण, पंजाब में क्या है? डोमिनेंट कम्युनिटी कौन सी है? वो कौन सी कम्युनिटी है जिसका हर गाने में जिक्र होता है गिप्पी गरेवाल के, ठीक है, Jat, right, Jat community, landed landed class है, ठीक है। पॉलिटिक्स में भी बहुत अच्छी खासी रिप्रेजेंटेशन है उनकी, नंबर्स में भी ज्यादा है, राइट। तो सेम चीज हो तो वहां पे भी रही है, लेकिन जट्टों की अभी की जनरेशन क्या कर रही है? पंजाब में जट जट्टों की जो आंदोलन है वो रिलेटिवली कम क्यों है? जट क्या करते हैं, जितनी जमीन है वो की सेल, ठीक है, नहीं सिक्स में भी बहुत सारी अलग अलग क्लासेस होती हैं, जट, ठीक है, जमीन की सेल, ठीक है। तो क्या किया, टिल ट्वेल्थ और टिल कॉलेज जमीन सेल करके क्या आएगा, बुलेट, ठीक है, बुलेट, वो रॉयल एनफील्ड बुलेट, दुक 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 ऐसे बाइक चलता है जो, ठीक है। और उसके बाद कनाडा, राइट, और कनाडा में स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग ज़्यादा है तो कुछ ज़्यादा बिगड़ा नहीं, बल्कि बेटर ही क्लास अपग्रेडेशन ही हुई है वहां जाके, ठीक है। हाँ, सौरभ ने सही कहा, Canada, right. Till the time जितनी देर बुलेट चलेगा, राइट, उतनी देर बुलेट चलाएंगे और उसके बाद दग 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 करते करते कनाडा चले जाएंगे, ठीक है। तो ये इस वजह से पंजाब में नहीं, बट गुजरात में पाटीदार की है, हरियाणा में जाट्स की है, इवन यूपी में भी ये सिमिलर डिमांड्स हैं। तो अगर ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हो गई ना तो ये एक पेंडोरास बॉक्स खुल जाएगा, फिर तो रिजर्वेशन भाई, फिर तो 90% तक कई लोगों ने बात की कि रिजर्वेशन 90% तक कर दो, 95% तक कर दो, राइट, तो फिर ये काफ़ी गड़बड़ हो जाएगी, ठीक है। तो this is not such a realistic solution, ये इतना रियलिस्टिक सोल्यूशन नहीं है, ठीक है। ऑन दी अदर हैंड ऑन दी अदर हैंड इसमें एक और सोल्यूशन कहा जाता है कि विद इन ओबीसीज आप मराठास को एडजस्ट कर दो, लेकिन अगर वो किया तो डिविजन्स जो हमारी सोसाइटी ऑलरेडी इतनी डिवाइडेड है, ठीक है, ये अजय ने बड़े ऐसे शान से ऐसा सीना चौड़ा करके बोल दिया I am an Indian. भाई ये ना रियलिटी में आप देखो हम बटे हुए लोग हैं, 140 करोड़ लोगों को ना ऐसे हैंडल करना इतना आसान नहीं है। हम क्योंकि बटे हुए हैं इसलिए, चाहे अंग्रेज़ हों, ठीक है, चाहे उसके बाद वन पार्टी रूल जो काफ़ी लंबे समय तक चला वो हो, चाहे कोलेशन एरा हो, चाहे अब की बात हो, पॉलिटिशियंस हमें हमेशा कंट्रोल कर पाए हैं। क्यों? क्योंकि it is very easy to pitch us against each other, ठीक है। ये किसी एक पार्टी की बात नहीं कर रहा, शुरू से थ्रू आउट, ठीक है। अभी बात हुई ना, अभी बात होगी ना, अभी ये कह रहे हो ना इंडियन, जहां पर बात होगी ना कि मान लो let's say you are from community A, I am from community B, ठीक है, सीधा इतनी सी बात आनी कि कम्युनिटी ए को हम रिजर्वेशन दे देते हैं या कोई और पर्क्स, वहां पे कहना हाँ सर आपको, मैं तो इंडियन, मैं तो ये कम्युनिटी ए हूँ, राइट। तो ऑलरेडी जो हमारी डिवाइडेड सोसाइटी है उसमें डिविजन्स बढ़ सकती हैं, जो कि अच्छा कंट्री के लिए अच्छा नहीं है, कम्युनिटी के लिए ज़रूर अच्छा हो सकता है but it's not good for country, ठीक है। तो ये ये चक्कर है, ठीक है। Rajiv just giving an example, ठीक है, कोई ऐसा नो हार्ड फीलिंग्स यार, ठीक है, even I am an Indian, <laughs> मैं तो मज़े ले रहा था, बट हाँ नो हार्ड फीलिंग्स, ठीक है। तो हम एक्चुअली यार बटे हुए हैं तो और ज़्यादा बट सकते हैं, ठीक है, हमने उल्टा यूनाइट होना है, तो ये ये चक्कर है, ठीक है। अब यहाँ पर <clears throat> चैलेंजेस का बता दिया, अब वे फॉरवर्ड क्या है, कोई वे फॉरवर्ड बताना चाहेगा? वैसे तो पढ़ लिया होगा पीछे, ठीक है। वे फॉरवर्ड क्या है इसमें? वे फॉरवर्ड यार सीधा सीधा है कि अगर एग्रीकल्चर, देखो वेस्टर्न कंट्रीज में क्या हुआ, ध्यान से सुनना, वर्ल्ड हिस्ट्री में पढ़ते हैं हम और पी टू आई में पढ़ते हैं अच्छे से, मैं ही पढ़ाऊंगा मोस्ट लाइकली। वर्ल्ड हिस्ट्री में हम पढ़ते हैं कि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन इंग्लैंड में क्यों आई, उसके पीछे कुछ कारण होते हैं, ठीक है। तो उधर एंक्लोजर सिस्टम की बात की जाती है। एंक्लोजर सिस्टम में क्या हुआ था कि वहां पर भी ना एग्रीकल्चर को रेम्यूनरेटिव बनाने के लिए वहां पे लैंड को ऐसे एंक्लोज कर दिया था और कह दिया था कि अब यहाँ पर जिसकी जमीन है वो जिसको चाहे लेबरर की तरह रख सकता है, बाकी निकलेंगे बाहर, ठीक है। तो डिसगाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट वाली चीज़ जो है ना वो कम होनी स्टार्ट हो गई कि अगर उस ज़मीन के ओनर को पता लग गया है कि मेरे को दस ही लेबरर चाहिए, बाकी अस्सी ऐसे ही बैठे हुए हैं, तो उनको निकालो, ठीक है। ये अस्सी लेबरर्स अब इंडस्ट्री में एडजस्ट हो सकते हैं, ठीक है। तो इंडस्ट्री को क्या मिल गई? चीप लेबर, और ये लेबर जिनको एग्रीकल्चर से काम नहीं मिल रहा है या एग्रीकल्चर उनके लिए रेम्यूनरेटिव नहीं है, उनको मिल गई मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में जॉब, सब धंधा पानी बढ़िया चल रहा है। इन्हीं में से कुछ मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के लोग, तब तो चलो इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन काफी एक्सप्लॉयटेटिव सिस्टम था, लेकिन आज के समय में अगर इंडिया में वैसी सिमिलर चीज आती है, इसी में से बहुत से मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के लेबर, ठीक है, प्रोसेसेस को समझते हुए, एंड मराठास की अगर बात करूं यार, इंटेलिजेंट लोग हैं, ऐसा नहीं है, इंटेल अच्छे खासे इंटेलिजेंट लोग हैं, उन्होंने फैक्ट्री में जाके प्रोसेसेस को समझ के अपने स्टार्टअप शुरू कर देने, ऐसा हो सकता है, ठीक है। तो ये एक पॉसिबिलिटी है, ये भी एक पॉसिबिलिटी है, ठीक है। तो हमें जो सोल्यूशन है ना वो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को मजबूत करना पड़ेगा। रिजर्वेशन जो है ना, reservation is just a symptomatic treatment, it is not the solution of the root cause, the problem of जो रूट कॉज है ना प्रॉब्लम। आप कितनी देर तक एग्रीकल्चर पर डिपेंडेंट रहोगे? आजादी को कितने साल हो चुके हैं भाई, हो गया एग्रीकल्चर ने जो करना था, आप सीधा सर्विस सेक्टर पे जंप हो गए। एक मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को बूस्ट करना पड़ेगा, ठीक है। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में क्या होगा, जब फैक्ट्रियां बननी है उनको भी लैंड चाहिए, ठीक है। तो यही क्लास, जैसे एग्जाम्पल वैसे देता हूँ, कपूरथला की बात करते हैं, वहाँ पर रेल कोच फैक्ट्री है, ठीक है, राजीव गांधी के टाइम पर बनी थी। तो वहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को बढ़ावा देना ज़रूरी था। पंजाब का यूथ जब काम करेगा ऑब्वियसली बिजी रहेगा, रेडिकलाइज होने के चांसेस कम हो जाते हैं। बहुत से किसानों ने, बहुत से किसानों की फैमिलीज ने, ठीक है, बहुत सारे जट्टों ने वहां पर अपनी ज़मीन दी ताकि आरसीएफ बने। तो बदले में क्या मिला, एक तो ज़मीन की पेमेंट और दूसरा ये प्रॉमिस किया गया कि ठीक है आप अपनी ज़मीन दे रहे हो जो आपकी रोजी रोटी है, ज़मीन के बदले एक लमसम पेमेंट प्लस घर के एक एक मेंबर को या दो दो मेंबर्स को आरसीएफ में नौकरी, ठीक है। तो वहां पे क्या है, सुख शांति है, आराम से सब बढ़िया वहां के। और आरसीएफ में ओवर टाइम की भी पेमेंट वगैरह होती है, ठीक है। सरकारी नौकरी तो पर्क्स ऑफ सरकारी नौकरी, वहां पर ओवर टाइम लेबरर्स को ओवर टाइम की पेमेंट होती है वहां पर। ट्रस्ट मी, हमारे ना ड्राइवर भैया होते थे, ठीक है, तो और एक दूध वाले अंकल आते थे, ठीक है, उनके बच्चों के पास फॉर्चुनर थी, मैं अभी भी नहीं ले सकता <coughs> वैसे बता रहा हूँ <coughs> ठीक है, वैसे बता रहा हूँ, राइट। तो ये चीज़ क्या कि एफ्लुएंसी होगी तो एवरीवन is satisfied, फिर क्या दिक्कत है। तो ये सोल्यूशन है, ठीक है। तो दो चीज़ें करनी है, पहली चीज़ मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर पर लेके आना है, और दूसरा ऐसा नहीं कि एग्रीकल्चर को पूरी तरह इग्नोर कर दो, एग्रीकल्चर की भी प्रोडक्टिविटी बढ़ाओ यार। हो गया ग्रीन रेवोल्यूशन, हो गया भाई, व्हाट नेक्स्ट। तो ये बात है, सबको समझ आ गया। Now next article is even more important, and next article हम और भी ज्यादा फन तरीके से करने वाले हैं। Is everyone fine me speaking a little bit Punjabi just to keep things light and a little bit funny? अगर कपिल शर्मा शो देखते हो ना आप, फिर तो I think जितनी मैं बोलूंगा बीच बीच में उससे काम बन जाएगा, ठीक है। ये समझ लग गया। इसमें ना सोशोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी क्वेश्चंस बनते हैं। क्वेश्चन अभी मैंने डाला नहीं बिकॉज आई जस्ट वांट कि आप कॉन्सेप्ट को समझ जाओ यार, ठीक है। मेन क्वेश्चन जो है ना, एक तो मुद्दे का रूट कॉज वो आपको पता लग गया। What is the root cause? Consistent intergenerational shrinking of land holdings, ठीक है, ये रूट कॉज है। चैलेंजेस क्या आएंगे, ये चैलेंजेस को समराइज कर दिया, और सोल्यूशन, ये सोल्यूशन हो गया। बाकी कहानी है, एडिटोरियल में यही करना होता है, कहानी यहां और challenges, solution and root cause यहां, फ्रंट ऑफ योर माइंड, ठीक है। चलो moving to the next article. ये कौन है? राजीव। यार जसकरण वगैरह नहीं आया यार, जसकरण विश्वजीत Voice reality, may I know your good name please? ठीक है, अच्छा लगता है, कई लोगों के नाम याद हो गए हैं, जबीना, ठीक है, जबीना का, Nenika, Rajiv, right, and many others, right. आए हैं विश्वजीत आया है, ठीक है, चलो स्टार्ट करिए। ये कौन है? नवाज, नवाज चचा, हाँ Nawaz Sharif, right. Nawaz Sharif is back, ठीक है, एग्जाइल हो गया था, इनके बिना पता नहीं ग्रह मारे, इनके ना ग्रह कुछ ऐसे, किस्मत ही ऐसे लेके आते हैं कुछ लोग, ठीक है, कि प्रधानमंत्री जरूर बने हैं और अच्छे खासे कंट्री के बने। पाकिस्तान कोई छोटा, ठीक है, हम कई बार कीड़े डाल देते हैं, but actually it's not too much of an insignificant nation, at least nineties में तो नहीं था, राइट। अभी तो बहुत बुरा हाल हो गया, बट अदरवाइज ठीक ठाक कंट्री था। तो प्राइम मिनिस्टर बने पर देश निकाला बहुत बार हुआ हुआ है, ठीक है, एग्जाइल में अब वापस आ गए, राइट। तो <clears throat> इनकी सिग्निफिकेंस क्या है कि एक तो ये है पाकिस्तान मुस्लिम लीग पार्टी जो है उसके सुप्रीम लीडर माने जाते हैं, ठीक है, सुप्रीम हुए हैं उसके, जैसे what Arvind Kejriwal is for Aam Aadmi Party, right. यार एग्जाम्पल ना गलत ना ले लेना, अगेन किसी, मैं कुछ कंपैरिजन नहीं कर रहा, जस्ट बता रहा हूँ, ठीक है, जस्ट बताया है, राइट। बीजेपी की एग्जाम्पल देने में थोड़ा डर लगता है, ठीक है, इसलिए थोड़ी सी टॉलरेंट पार्टी की एग्जाम्पल दी है। तो the same is here, right. यहाँ किसी टाइम पर जैसे नेहरू हुआ करते थे या इंदिरा गांधी होते थे कांग्रेस के लिए, ठीक है, तो इनका वही पाकिस्तान मुस्लिम लीग के लिए इनका वो हिसाब है, ठीक है। और दूसरा, तीन बार प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं और एग्जाइल भी मल्टीपल टाइम्स एग्जाइल जा चुके हैं, ठीक है। वो याद है हमने परवेज मुशर्रफ की जब डेथ हुई थी तब भी हमने कवर किया था कि कैसे तख्ता पलट जब हुआ था तब नवाज शरीफ ही थे, ठीक है, कि ये जो कारगिल वॉर का डिबेकल हुआ था तो Nawaz Sharif actually wanted to oust the Pervez Musharraf, ठीक है, तो वो फ्लाइट से वापस आ रहे थे बट वो तख्ता पलट हो गया उस बीच, ठीक है। तो यहाँ पर ना आप कह रहे हैं कि ये जो <clears throat> आर्टिकल लिखा है, इनका कहना है कि ये पाकिस्तान की ना पॉलिटी के लिए उतना सिग्निफिकेंस नहीं है, पर पॉलिटिक्स के लिए बहुत सिग्निफिकेंस है। Can someone tell me difference between polity and politics? Polity होता है, पॉलिटी क्या होता है? पॉलिटी के अंदर ना थोड़ा Governance वाला एलिमेंट भी आ जाता है। Polity basically it determines the way power is divided, power is shared, right. For example Pakistan में <clears throat> पावर जो है वो किस में शेयर होती है? कहने को वहां पे एक सेंट्रल गवर्नमेंट, फेडरल गवर्नमेंट और प्रोविंसेस हैं, बट ज़्यादातर आर्मी के बीच है। तो आर्मी का स्ट्रक्चर जो पावर शेयरिंग में है वो ज़्यादा चेंज नहीं होने वाला, लेकिन हाँ राइट, जो पॉलिटिक्स हैं, ठीक है, पॉलिटिकल पार्टीज के बीच में, वो उसमें काफ़ी ज़्यादा फेरबदल हो सकता है, ठीक है। तो अब इस पूरे के पूरे मुद्दे और मसले को समझते हैं। देखो पाकिस्तान में ना इलेक्शंस की बात की गई, इमरान खान को होगी जेल, उनका तक, उनको भी नो कॉन्फिडेंस मोशन पास हो गई थी, अब उनको जेल में डाल दिए। तो अब जब इलेक्शंस होने होते हैं तो पाकिस्तान बहुत ही फ्री और फेयर तरीके से इलेक्शंस कंडक्ट करवाना चाहता है। एनीवन फ्रॉम पाकिस्तान? हमारे वीडियोस पाकिस्तान के बच्चे भी देखते हैं, ठीक है, टाइम टू टाइम मुझे उनके भी मैसेजेस आते हैं that yes your articles and your discussion is also helpful for CSS exam of Pakistan, Central Superior Service, right. तो पाकिस्तान से है कोई? भाई ये आर्टिकल आपके लिए भी इंपॉर्टेंट है, मजाक नहीं कर रहा, सच में इंपॉर्टेंट है। और न्यूट्रल होके लिखना है आपने आंसर, थोड़ी सी बेइज्जती करेंगे हम, <laughs> थोड़ी थोड़ी, बट बुरा नहीं मानना, अल्टीमेटली हैं तो यार पड़ोसी मुल्क ही, ठीक है। तो यहाँ पर ना पाकिस्तान फ्री एंड फेयर तरीके से <laughs> इलेक्शन इलेक्शंस कंडक्ट करवाता है, at least this is what they claim, right. तो इसके लिए उन्होंने ना अगस्त सिक्सटीन <clears throat> अनवर उल हक कक्कड़, ये अंकल, इन अंकल को, ये फ्रेंच कट नहीं है, इनका माइक है, ठीक है, इन अंकल को क्या है, इन अंकल को प्राइम मिनिस्टर बना दिया, जिसको कहते हैं caretaker prime minister. Caretaker PM का काम होता है कि इलेक्शन कमीशन को, पाकिस्तान के इलेक्शन कमीशन को इंश्योर करे कि अगर यहाँ पे कहते हैं कि अगर हमारी रूलिंग पार्टी होती ना तो फ्री फेयर इलेक्शन नहीं होने थे, उन्होंने अपने आप को फेवर देनी थी, हो सकता है देते हो। तो इन्होंने कहा कि हम एक केयर टेकर पीएम रखेंगे, ये ध्यान रखेगा कि कोई फेयर फेवर के बिना सब इलेक्शन का प्रोसेस हो, ठीक है, ठीक है, बढ़िया, राइट। तो इसमें ठीक है, बाजवा साहब आ गए परेशान, बाजवा साहब परेशान हो गए, कहते हैं कि ਆ ਕੀ ਕਹਿਤਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਹੁੰਦਿਆਂ ਇੰਡੀਆ ਵਾਂਗ ਅਸੀਂ ਫ੍ਰੀ ਫੇਅਰ ਇਲੈਕਸ਼ਨਸ ਕਰਾਵਾਂਗੇ, कि मतलब हमारे होते हुए, पाकिस्तान आर्मी के होते हुए फ्री एंड फेयर इलेक्शंस क्या पॉसिबल हैं? तो that is not the case, right. तो मुनीर साहब कह रहे हैं इनके दैट बाजवा साहब मजाक ਕਰਨ ਡਿਆ, ठीक है, ਤੁਸੀਂ ਬੀਪੀ ਦੀਆਂ ਗੋਲੀਆਂ ਖਾਓ तो ਚੈਨ ਨਾਲ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਬੈਠੋ, राइट, कि मतलब take some pills to maintain your calm and composure for your blood pressure, right, it's not good, right. तो सब कुछ ठीक है, कोई ऐसा फ्री फेयर वाला कोई ऐसा चक्कर नहीं है, राइट। नाउ इमरान खान की बात करते हैं। इमरान खान कह रहे हैं कि इंशाअल्लाह हम भी बीपी की गोली खाएंगे, लेकिन हमारा कसूर क्या है, हमको क्यों जेल में डाल रखा है, right, this is the question, right. तो एक्चुअली हुआ ये था कि ड्यूरिंग इमरान खान रूल ना वो इलेक्शन जीते थे तो कुछ ज़्यादा चौड़ में आ गए थे। तो पाकिस्तान का ना आर्मी का इंटरनल प्रोसेस होता है जिसमें कुछ ट्रांसफर्स वगैरह होती हैं कि आईएसआई को कौन लीड करेगा और उनके कुछ और रेजिमेंट्स को, इन चीज़ों को कौन लीड करेगा। इमरान खान को लगा कि इलेक्शन शायद मैं खुद जीता हूँ, तो उन्होंने ना इंटरवीन करना शुरू कर दिया था इनके ट्रांसफर्स के प्रोसेसेस में कि जनरल साहब बाजवा साहब कुछ ट्रांसफर्स कर रहे थे तो उन्होंने आपत्ति जतानी शुरू कर दी। तो बाजवा ने कहा कि यार ਸਾਡੇ ਹੁੰਦਿਆਂ ਤੂੰ ਟ੍ਰਾਂਸਫਰਾਂ 'ਚ ਲੱਤ ਕਿਉਂ ਫਸਾਈ, कि why did you try to intervene in internal matters of army, right. So he said कि भाई 2018 की इलेक्शन जीते थे, इतना तो हक बनता है हमारा, राइट। तो <clears throat> मुनीर ने साफ कह दिया कि भाई आप जीते नहीं थे, हमने जिताया था, right, you did not win, we made you won it, right. और यहाँ पर ना इमरान खान को एक्चुअली एग्जाम्पल देखनी चाहिए थी नवाज शरीफ की। नवाज शरीफ के साथ देखो क्या हुआ, प्राइम मिनिस्टर बने लेकिन तीन बार एग्जाइल हो चुके हैं। क्यों हुआ है? जब जब पाकिस्तान आर्मी में कभी भी टांग अड़ाने की कोशिश की जाएगी, राइट, जब जब पाकिस्तान आर्मी में टांग अड़ाने की कोशिश की जाएगी तब तक ये समस्या आ जाती है, राइट। तो कहते हैं कि कुछ बातें हम ही से सीख लेते, right. And Munir is saying to Nawaz Sharif के भाई नसीहतों के लिए नहीं, आपको इनकी पार्टी का क्या नाम है, तहरीक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्टी, ठीक है, पाकिस्तान तहरीक नहीं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पीटीआई, ठीक है, ये पार्टी का नाम है। और ये कौन सी है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग, ठीक है। तो ये कहते हैं नसीहतों के लिए नहीं, इमरान खान को डिफीट करने के लिए आपको वापस लेके आ रहे हैं, ठीक है, ज़्यादा सलाह देने की जरूरत नहीं है, कॉम्पिटिटर हैं आपके, ठीक है। तो बेसिकली <clears throat> अभी जेल में हैं, एंड मुनीर बेसिकली चाहते हैं, general Munir the supremo of Pakistan military, that <clears throat> जो पीटीआई है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्टी, इसका पॉलिटिकली ना इसको इसका जनाजा निकल जाए, ठीक है, कि इनको कैंपेन करने ना दिया जाए इलेक्शंस के टाइम पर और आराम से इनको बिल्कुल पास अवे कर दिया जाए, ठीक है। तो ये पूरी कहानी चल रही है। कहानी समझ में लग गई सबको? पाकिस्तान में कहानी सबको समझ लगी क्या चल रहा है, कि नवाज शरीफ वापस आ रहा है, ठीक है, वापस आने से क्या कुछ चेंजेस आ सकते हैं? तो जवाब है एक्चुअली अगर हम ध्यान से चीज़ों को देखें तो मिलिट्री ही वापस एक तरीके से लेके आ रही है, जिसमें चेंजेस की ज़्यादा उम्मीद नहीं की जा सकती, ठीक है। PMLN means Pakistan Muslim League N, I think Nawaz, for Nawaz, ठीक है। तो ये चेंजेस हो रहे हैं। अब इंडिया को किस तरह से देखना चाहिए, जो डेवलपमेंट्स हैं, ये डेवलपमेंट्स हो गया मजाक काफ़ी, ठीक है। बहुत पंजाबी बोली, पाकिस्तान मिलिट्री एंड पाकिस्तान की गवर्नमेंट अदरवाइज पंजाबी कम्युनिटी से ही डोमिनेटेड है, सकी अच्छा खासा बड़ा प्रोविंस भी है उनका, आधे से ज़्यादा तो वही ले गए थे पंजाब। एनीवेज, अब यहाँ पर हमारे लिए कॉन्सिक्वेंसेज इंपॉर्टेंट है। कॉन्सिक्वेंसेज में देखो, सीधी सीधी बात यह है कि पाकिस्तान की आर्मी जो है ना, एक बहुत डोमिनेंट इंस्टीट्यूशन है उनका, इतनी आसानी से अपनी पावर छोड़ नहीं सकता वो, ठीक है। और हालांकि पाकिस्तान की आपके पता हिस्ट्री रही है कि टाइम टू टाइम मिलिट्री को होते रहते हैं, लेकिन पिछले पंद्रह साल के करीब पाकिस्तान की मिलिट्री ने जनरली यही प्रॉमिस किया है कि हम सिविल गवर्नमेंट के मैटर्स में टांग नहीं अड़ाएंगे और सिविल गवर्नमेंट भी सिक्योरिटी के मैटर्स में थोड़ा सा एक डिस्टेंस बना के रखे, ठीक है। लेकिन इन बातों का कोई मतलब नहीं है, इन प्रॉमिस का कोई मतलब नहीं है, डायरेक्टली नहीं लेकिन इनडायरेक्टली पाकिस्तान की आर्मी सारे स्ट्रिंग्स पुल कर रही है, ठीक है। इनका वही कहना था कि इमरान खान को मुंह चक के तू रशिया चला गया, तेनू वापस बुलाया सी, साडी बेइज्जती कराती, उसके बाद वही नो कॉन्फिडेंस फिर पास हुआ, राइट, वो सारा हम डिस्कस कर चुके हैं, वही केबल लीक वाला केस, राइट। तो नाउ यहाँ पर इनका ये मानना है कि ये सिर्फ पाकिस्तान की आर्मी ही है जो पूरे पाकिस्तान को इकट्ठा रख सकती है, अदरवाइज कहते हैं हमारी आवाम का हाल ऐसा है कि अगर सिविल गवर्नमेंट के भरोसे छोड़ दें तो इंटरनल रिबिलियंस हो जाएंगे, कोई ना कोई प्रोविंस आज़ादी मांग सकता है, सेपरेट हो भी सकता है, ठीक है। तो इनका ये मानना है कि it is only Pakistan army which can hold this country together, right. और इंडिया को ये अपना परमानेंट दुश्मन मानते हैं, इस चीज़ से ना उठ नहीं रही है, राइट। हमें परमानेंट दुश्मन बना के पता नहीं इनको क्या मिल जाना है, lollipop, laddu, paneer, I don't know, but ये मानने से ये कह रहे हैं कि इनको दूर सिर्फ आर्मी है तभी तक ये हो सकते हैं, राइट। तो इसलिए ये कहते हैं कि जो भी इलेक्टेड गवर्नमेंट है, लीडरशिप है, वो इनके सामने बेसिक पॉलिसी इशू को लेकर तो झुके, और जिस जिसने थोड़ा नहीं झुकने की कोशिश की, जैसे कि इमरान खान ने थोड़ी सी चौड़ दिखा दी, तो उसमें उसको कॉन्सिक्वेंसेस पे करने पड़े, ठीक है। अब इंडिया के लिए ये चीज़ क्या है, इंडिया के लिए क्या नवाज शरीफ लग रहा है कि नवाज शरीफ ही अगले प्राइम मिनिस्टर बनेंगे, ठीक है, इनके फ्री और फेयर इलेक्शंस जो कंडक्ट होंगे उसमें मोस्ट लाइकली नवाज शरीफ ही पीएम बन सकते हैं। तो इंडिया के लिए क्या अच्छी बात है या ख़राब बात है, ठीक है। तो इसमें ऐसा है कि एक जो राइटर हैं, ठीक है, he was in ministry of external affairs और एक टाइम पर 1998 में कोलंबो में सार्क समिट हुआ था जहां पर पहली बार नवाज शरीफ अटल बिहारी वाजपेयी से मिले। थोड़ी सी गुफ्तगू की दोनों ने और वहां पर फिर इन्होंने पूछा कि नवाज शरीफ कैसे लगे, ठीक है। अटल बिहारी वाजपेयी ने कहा कि यार बंदा तो ठीक है, बट आगे भी कुछ कहा, वो इनका कहना है कि वो मैं बोलना नहीं चाहता कि मतलब बंदा तो ग्रेट है, मिला थोड़ी लेट है, कुछ इस टाइप का बोला होगा या कहा होगा कि बंदा तो ठीक है पर इनकी ना आर्मी बड़ी वो है, राइट। तो इसलिए <clears throat> एग्जैक्टली ये कोट किया गया है कि आदमी ठीक है नवाज शरीफ, राइट, आदमी ठीक है। एंड इवन मतलब जो इमेज नवाज शरीफ की अटल जी के साथ थी, मोदी जी के साथ भी लगभग वैसी ही इमेज थी, इसलिए बर्थडे पे वो स्पेशली वापस आ रहे थे, फ्लाइट पाकिस्तान में लैंड कराएगी, चाय पी झूले पे बैठ के, याद है सबको, झूले पे बैठ के चाय ली थी, ठीक है, तो बर्थडे विशेस की थी, तो लग रहा था कि रिलेशन थोड़े ठीक हो सकते हैं, ठीक है। और मे बी नवाज शरीफ में वो थोड़ी कैपेबिलिटी है कि जहां पर सिविल गवर्नमेंट एटलीस्ट, ठीक है, आर्मी का तो ठीक है, but civil government at least economic relations को थोड़ा ठीक कर सके, राइट। तो ये बात है। बट पाकिस्तान की आर्मी ने कभी भी नहीं अलाउ करेंगे इलेक्टेड लीडर्स को to drive Pakistan India policy. जब जब कोशिश की तब तक प्रॉब्लम ही आई है, ठीक है। <clears throat> तो अब नवाज शरीफ के आने से कुछ अच्छी बातें हैं इंडिया के लिए, कुछ खराब बातें हैं। खराब बातें पहले बताते हैं। खराब बातें ये हैं कि जे एंड के के मुद्दे को लेकर पाकिस्तान नवाज शरीफ पाकिस्तान की आर्मी की ही भाषा बोलते हैं, लेकिन इस बार उनके लिए चीज़ें थोड़ी अलग रहने वाली हैं क्योंकि हमने जो कॉन्स्टिट्यूशन की अमेंडमेंट करके 370 हटाया तो उसके बाद it's not going to be easy for him to mobilise opinion around J and K, ठीक है। इसी के साथ साथ जो अच्छी बात है वो ये है, वो कहते हैं कि ठीक है दोनों कंट्रीज में मसले हैं, हिस्टोरिकल एनिमीज भी अगर हम कह लें, ठीक है, तो उस केस में भी इकोनॉमिक्स तो फिर भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इकोनॉमिक्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये बाजवा भी कहते हैं, बाजवा भी कहते हैं कि जियो इकोनॉमिक्स जो हैं these are more important than geo politics, right. तो बाजवा भी ये चीज़ को मानते थे, नवाज शरीफ भी ये मानते हैं कि जियो इकोनॉमिक्स इंपॉर्टेंट है, कि इकोनॉमिकली अगर हम कोलैबोरेट कर लें तो उससे कुछ फ़ायदा हमें भी हो सकता है। लेकिन जनरल मुनीर इस बात को नहीं मानते। और आपको पता है ना, ये ये हमने डिस्कस किया था जब बने थे ना मुनीर, तब हमने डिस्कस किया था कि एक्चुअली जो कारगिल वॉर होनी थी, ठीक है, कारगिल वॉर जो होनी थी तो उसके पीछे जनरल मुनीर का भी अच्छा खासा प्लानिंग में हाथ रहा था, राइट। और इसके अलावा भी टाइम टू टाइम <clears throat> अच्छे खासे प्लानिंग, जो भी इंडिया के मेजर अटैक्स हुए हैं उसमें जनरल मुनीर का अच्छा खासा प्लानिंग रही है, राइट। तो इसमें मुनीर की कोई इंडिकेशन नहीं है कि वो भी जियो इकोनॉमिक्स को इंपॉर्टेंस देंगे या नहीं, ठीक है। और ये जो है ना वो टिपिकल जो एंटी इंडिया सांचा होता है ना, एक सांचे में बने हुए ट्रेनिंग ही ऐसे हो रखी है, बेसिक जो जनरल स्ट्रक्चर है, राइट, तो वो इनका वही है कि इंडिया के साथ वही रक्त और पानी एक साथ नहीं बह सकता, कुछ कुछ वही हिसाब ये फॉलो करने वाले हैं। अब पाकिस्तान को चाइना से असिस्टेंस मिल रही है, ठीक है, लेकिन इसको ये जो असिस्टेंस है डेप्ट ट्रैप वाली प्रॉब्लम आ रही है, फ़ायदा ज़्यादा चाइना को हो रहा है और पाकिस्तान की Economy शॉर्ट टर्म में तो शायद अपनी जनता आवाम को दिखाने के लिए कह सकते हैं कि हाँ हमारे प्रोजेक्ट बन गए, हमें फ़ायदा हो रहा है, लेकिन लॉन्ग टर्म में सस्टेन्ड इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए ये इतना अच्छा नहीं है। तो ये बहुत ज़रूरी है कि पाकिस्तान कॉम्प्रिहेंसिवली इंडिया के प्रति, इंडिया के साथ रियलिस्टिक पॉलिसीज डेवलप करे, ठीक है, रियलिस्टिक पॉलिसी जो है ना वो यही है, stop considering us your enemy, stop doing that. ठीक है, we are we can be very good friends, but if you want to make us enemy, right, we will be very dangerous one, right. ये बात है। तो रियलिस्टिक पॉलिसी यही है कि दुश्मनी छोड़ दो, ठीक है, इलीगली जो ऑक्यूपेशंस कर रखी हैं उसको ज़रा छोड़ दो, ठीक है, ये चाइना की चाइना के पीछे पीछे जाना ये भी छोड़ दो, ठीक है। प्रॉपरली इंडिया के साथ अगर अच्छे रिलेशंस बनाओगे तो दोनों कंट्रीज में इतना ट्रेड हो सकता है कि इसका फ़ायदा इंडिया को भी बहुत होगा, इवन पाकिस्तान को बहुत होगा, ठीक है, जीडीपी उनकी भी ग्रो होगी, राइट। तो अभी के लिए क्या है, ठीक है, ये सारी सिचुएशन है। अभी के लिए यहाँ पे कहा जा रहा है कि अभी के लिए दोनों कंट्रीज ना इलेक्शन में उलझे हुए हैं, तो दोनों साइड जो है ना एक दूसरे के अभी इश्यूज में ज़्यादा टांग नहीं अड़ाएगी। पाकिस्तान में भी जो सिविलियन गवर्नमेंट है, इवन आर्मी, उसका यही ध्यान रहेगा कि इलेक्शंस की आड़ में कहीं इंस्टेबिलिटी ना आ जाए, इंसर्जेंसी ना बढ़ जाए। और इंडिया में भी गवर्नमेंट डोमेस्टिक इश्यूज़ के ऊपर ज़्यादा ध्यान देगी, जिसमें महंगाई, ठीक है, बेरोजगारी और और ऐसे कई मुद्दे हैं, राइट। तो अभी इस चीज़ में एंगेज्ड हैं, राइट, लेकिन उसके बाद क्या होगा ये देखना बाकी है, ठीक है। तो ये था इस आर्टिकल की ये समरी, ठीक है। नवाज शरीफ के वापस आने से इंडिया के लिए क्या चीज़ें हैं, ठीक है, और पाकिस्तान आर्मी का क्या क्या रोल है। एंड सीधी सीधी बात है यार, इंडिया को एनिमी बना के रखने में एक्चुअली किसी एंटिटी का अगर इंटरेस्ट है, बेस्ट इंटरेस्ट है, तो वो पाकिस्तान की आर्मी है। क्योंकि अगर आर्मी ये हमेशा लोगों को डरा के रखेगी कि इंडिया कभी भी अटैक कर सकता है, इंडिया कभी भी आपको ख़त्म कर सकता है, तो उनकी लेजिटिमेसी बनी रहेगी। लेकिन अगर ये चीज़ प्रूव हो जाए कि इंडिया अटैक नहीं करने वाला, आप भी ना करो, ठीक है, तो उस केस में क्या है कि जब पाकिस्तान आर्मी की लेजिटिमेसी नहीं रहेगी तो उनकी इलेक्टेड गवर्नमेंट की पावर और उसका से बढ़ जाएगा, राइट। उसका से बढ़ेगा तो ऑटोमेटिकली चीज़ें नॉर्मलाइज हो सकती हैं। और अगर हमारा नेबरहुड हॉस्टाइल ना हो के पीसफुल नेबरहुड हो, तो हमें भी क्या शौक चढ़ा हुआ है कि उल जलूल खर्चे करने का, ठीक है। अगर सारा कुछ वेल लेड बॉर्डर्स हैं, कोई डिस्प्यूट नहीं है, तो हम अपनी एनर्जीज़ को, ठीक है, अपनी एनर्जीज, अपनी आर्मी को, राइट, थोड़े अलग तरीके से यूज़ कर सकते हैं, अपने एक्सपेंडिचर्स को अलग तरीके से यूज़ कर सकते हैं। बट वही प्रॉब्लम है कि पाकिस्तान मानेगा नहीं, और इसमें चाइना भी हमेशा इंक्लूडेड रहेगा। चाइना भी, क्योंकि चाइना को भी पता है कि अगर पाकिस्तान की आर्मी है उनके साथ नेगोशिएट करना आसान रहेगा, राइट। तो ये सारी चीज़ें चल रही हैं इधर, ठीक है। एक और आर्टिकल है, इसको डिस्कस करते हैं, ठीक है। इस आर्टिकल में, ये आर्टिकल ना GS2 के साथ संबंध बनाता है, Governance के वो इसमें टच किया गया है, और इसका जो क्रक्स है वो क्रक्स ये है कि कम्युनिटी ओनरशिप और community participation is very crucial for any government policy to succeed. Government जितना मर्जी कह दे स्वच्छ भारत, गवर्नमेंट जितनी मर्जी बेटी बचाओ बेटी बेटी पढ़ाओ आंदोलन कर लें, लेकिन जब तक कम्युनिटी एसोसिएट नहीं करेगी अपने आप को गवर्नमेंट के साथ, राइट, उसका साथ नहीं देगी, तब तक किसी भी चीज़ को सक्सेसफुल बनाना बड़ा मुश्किल हो जाता है, ठीक है। तो इसमें ना एग्जाम्पल दी है, ठीक है, ये मेरे मतलब का थोड़ा आर्टिकल है, इसने शुरुआत ही मूवी से की है। स्वदेश मूवी देखी सबने?
मोहन भार्गव, मोहन भार्गव थे, हाँ शाहरुख खान का नाम था मोहन भार्गव, राइट। नासा के साइंटिस्ट जो एक गांव में आके उनको बिजली उत्पन्न करके देते हैं, ठीक है। वो बल्ब जलता है, वो बूढ़ी अम्मा कहते हैं कि बिजली, समथिंग लाइक दैट, राइट। तो मोहन भार्गव, राइट। लगान मूवी में भुवन बहुत उछल उछल के कि हम लगान माफ़ करवाएंगे, ये कराएंगे, वो कराएंगे, राइट। अब कहते हैं कि ये दो जो मूवीज़ है ना, और इन मूवीज़ के अंदर जो कहानी है, इन्होंने क्या किया कि एक सपना दिखाया लोगों को, राइट। और अगर उस सपने में आम जनता, उनके लोग बिलीव ना करते तो इनको शायद साथ ना मिलता और ये सक्सेसफुल हो ना पाते, क्योंकि उस सपने में काफ़ी लोगों का विश्वास था, इसलिए लोगों ने साथ दिया। और चाहे वो क्रिकेट का मैच जीतना हो या फिर एक छोटा सा डैम बनाना इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन के लिए, स्मॉल हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्लांट बनाना, वो बात हो, ठीक है, जो स्वदेश में हुआ था। तो दोनों चीज़ें दोनों चीज़ें वो तभी हो पाई जब लोगों ने साथ दिया। और हमारा जो 142.86 करोड़, ठीक है, लेटेस्ट एस्टिमेट्स जो आ रहे हैं दुनिया से, ये जो हमारी कम्युनिटी है, ठीक है, इसमें कम्युनिटी इंटरवेंशंस के बिना किसी भी इनिशिएटिव को सक्सेसफुल बनाना बड़ा मुश्किल है, राइट। और India actually community led movements का चैंपियन भी है। ये चीज़ें आप अपने एसेज में लिख सकते हो, ठीक है। एसे में कई तरह के एसे आते हैं, ठीक है। ये जो न्यूज़पेपर का देखो एक पर्पस समझो, आप में से बहुत से एस्पिरेंट्स ना कई बार न्यूज़पेपर में चीज़ों को रटने की कोशिश करते हैं, रटना नहीं होता, समझो मेरे देश में क्या चल रहा है, मेरा देश बदल रहा है, ठीक है, वो कैसे बदल रहा है। वो चीज़ें जब दिमाग में चलती रहती हैं ना, ऐसे फ्लोट करती रहती हैं, तो फिर जब आप ऐसे को लिखना एक अलग गेम है, उस लिखने से पहले आपको जो पता होना चाहिए ब्रेन के अंदर, वो अलग है, ठीक है, वो प्रैक्टिस से हो जाता है। लिखने में क्या है कि कई चीज़ें आपको पता लग जाती हैं, नॉलेज बेस बना है, उस नॉलेज बेस को पेन डाउन कैसे करना है उसकी एक अलग टेक्निक है, लेकिन वो नॉलेज बेस तो बनाओ, ठीक है। तो रटना नहीं है, समझना है, ठीक है। इंडिया कम्युनिटी लेड मूवमेंट्स का चैंपियन है। हमारा जो हमें फ्रीडम मूवमेंट भी जो मिली है वो क्या है, कम्युनिटी लेड ही तो थी मूवमेंट। जहां पर कम्युनिटी लेड मूवमेंट नहीं थी वहां पर क्या होता था, कैरेट एंड स्टिक, कभी ये काउंसिल एक्ट, कभी वो काउंसिल एक्ट, पूर्ण स्वराज मिल नहीं रहा। लेकिन जब सभी देशवासियों ने एकजुट होके एक ट्रू कम्युनिटी लेड मूवमेंट निकाली, तब फर्क आया भी, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पे इन्होंने अमूल की एग्जाम्पल दी, ठीक है, जिसने कि ये भी कम्युनिटी कम्युनिटी एंटरप्रेन्योरशिप थी, ठीक है, कम्युनिटी का एक एंटरप्राइज था और इसने इंडिया को वर्ल्ड्स लार्जेस्ट मिल्क प्रोड्यूसर बना दिया, ठीक है। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स, इसके ऊपर आपका होमवर्क रहेगा, ठीक है, इसको थोड़ा सा सर्च करना about global innovation index, right. Global innovation index में इंडिया फोर्टियथ रैंक पे आ गया, 2015 में ये एट्टी फर्स्ट रैंक हुआ करता था इसका, अब फोर्टियथ रैंक है। और इसमें हमने कई चीजें चेंज की हैं, ठीक है। ये जो चेंज आया ना, इसमें दो चीजों ने काम किया, एक पब्लिक पॉलिसी यानी कि सरकार की पॉलिसी, सरकार की नीति, और दूसरा लोगों की कमिटमेंट टुवर्ड्स इनोवेशन, राइट। हाँ बिल्कुल, Chipko, Black Panther and very Sadar, Narmada Bachao आंदोलन, हमारी कम्युनिटी लेड चैंपियन रहे हैं हम कम्युनिटी मूवमेंट्स के, राइट। तो इसमें चेंज ये हुआ है कि सरकार ने जो एक कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस हुआ करता था उद्यम करने का, इनोवेशन करने का, उसको सरल बनाया है, जिससे कि एक कई लोगों जिनको इनोवेशन या आइडिया है उस आइडिया को कैसे कमर्शियलाइज करना है, कैपिटलाइज करना है, वो आसान हो गया। दूसरा, लोगों ने भी उसको टैप किया पूरा, ठीक है, तो ये एडवांटेज मिली। इसी में एक एग्जाम्पल दी गई है अटल टिंकरिंग लैब्स की, ठीक है, नीति आयोग के अटल इनोवेशन मिशन का हिस्सा है अटल टिंकरिंग लैब्स। यहाँ पर क्या है कि ये मेकर स्पेस है, ठीक है, कि इनोवेशन के लिए एक फोरम बना के देते हैं, ये प्लेटफॉर्म बना के देते हैं इनोवेशन के लिए। और ये कहाँ पर है? मिडल और हाई स्कूल्स में, जहां पर लगभग 10 लाख बच्चे, ठीक है, जो इमर्जिंग टेक्नोलॉजी से ज़्यादा वाकिफ होते हैं, ठीक है। आप हमेशा देखते होगे कि ये मुझे भी फील हो रहा है यार कि एक टाइम था कि नया मोबाइल आता था तो मुझे ज़्यादा पता होता था, दद्दू दादाजी मेरे वो पूछते थे मुझसे कई चीज़ें, हालांकि he was also very शौकीन पर्सन, हर तीन तीन महीने बाद नया फ़ोन लेके आ जाते थे, राइट, बट हाँ कई चीज़ें समझने के लिए मुझे दिखाते थे, तो उनको पता होता था कि ये जनरेशन है, ये पैदा ही मोबाइल के साथ हुई है। लेकिन अब even I am feeling a little bit बुजुर्ग इन that sense कि कुछ चीज़ें पूछने के लिए अब मैं जो हमारे छोटे छोटे कजन्स हैं उनसे पूछ रहा हूँ कि यार ये बता कैसे करते हैं, तो वो करके देते हैं, ठीक है। तो ये जो यंग माइंड्स होते हैं इनमें ना पोटेंशियल बड़ी होती है इनोवेशन की, राइट। और इनको कहते हैं नियोटेरिक इनोवेशन इनोवेटर्स, ठीक है। नियोटेरिक इनोवेटर्स मतलब innovators of the new age, new technology, right. तो this is quite a good initiative, right. और इसमें बेसिकली यही है कि क्यूरियोसिटी, क्रिएटिविटी और एडेप्टिव लर्निंग, इसको हम प्रमोट कर रहे हैं। और टेन थाउजेंड अटल टिंकरिंग लैब्स, ठीक है, ये छह साल में पचहत्तर लाख से ज्यादा स्टूडेंट्स इनको केटर करना स्टार्ट हो गई है, ठीक है। पचहत्तर लाख से ज्यादा स्टूडेंट्स को ये क्या कर रही है, केटर कर रही है, राइट। अब इसमें इसमें जो समस्या है, समस्या ये है कि इसके ना कुछ लॉजिस्टिकल इश्यूज हैं। लॉजिस्टिकल इश्यूज कैसे हैं कि मान लो इसमें से बहुत सी चीज़ें बहुत सी चीज़ें रूरल एरियाज को भी केटर करती है, ठीक है, रूरल एरियाज में भी इनोवेशन होनी चाहिए। तो आप खुद बताओ कि एक अटल टिंकरिंग लैब में लेट्स से थ्री डी प्रिंटर रखा है, जो एग्जांपल इस आर्टिकल में भी बताई गई है, एक थ्री डी प्रिंटर दिल्ली में है, एक थ्री डी प्रिंटर चंपारण में है, ठीक है, यहाँ चलो गोरखपुर में कह लेते हैं, चंपारण में गोरखपुर में, ठीक है। या फिर वो गंगाजल मूवी में कौन सी जगह थी, अजय देवगन जहाँ के एसपी थे, कौन सी जगह थी यार बताओ? गंगाजल सबने देखी हुई है, मुझे पता है, वो देख के ही आप लोग UPSC की तरफ अट्रैक्ट होते हो। गंगाजल में कौन सी जगह थी? एसपी साहिब, सुंदर यादव वाली, बच्चा यादव, सुंदर यादव, वो कौन सी जगह थी? कोई तो बताएगा यार, ये आंसर किसी ना किसी से तो आना चाहिए। रामपुर नहीं, लुच्ची सराय, अरे मूवी के, हाँ हाँ मैं समझ गया, आप वो जो ट्रू इंसिडेंट है वो तो आप सही बता रहे हो शायद। तेजपुर, ठीक है, तेजपुर, तेजपुर था वहाँ पे। वो एक्चुअल ट्रू इंसिडेंट पर बेस्ड है वो मूवी। वरुण सर ने उसके ऊपर एक पूरी प्रेजेंटेशन बना के रखी हुई है, studyiq पे मिल जाएगी। वरुण जोहारी सर हैं, ठीक है, उन्होंने पूरा रिसर्च किया है, जर्नलिज्म बैकग्राउंड से हैं, तो उन्होंने बताया था कि बिहार में एक्चुअली ऐसा हुआ था। That was a very dangerous thing, but चलो ठीक है। तेजपुर में मान लो थ्री डी प्रिंटर है, तो ज़्यादा चांसेस किसके हैं ठीक होने के? तेजपुर में जल्दी ठीक हो जाएगा कि दिल्ली में आसान है ठीक करना? तेजपुर या दिल्ली? दिल्ली में, ठीक है, दिल्ली में ठीक करना उसको ज़्यादा आसान है क्योंकि हेल्प बड़े आसानी से मिल जाती है। लेकिन ऐसे तो फिर अटल टिंकरिंग लैब्स जो है हमारी, वो तो उसका तो फिर पर्पस ही नहीं रह गया कि रूरल एरिया में तो कोई चीज़ खराब हो गई वो तो पड़ी रहेगी फिर, ठीक है। और एक्चुअली ऐसा है कि जो साठ परसेंट ही टिंकरिंग लैब्स हैं ये रूरल एरियाज में, सिर्फ फोर्टी परसेंट मेजर सिटीज़ में है, फोर्टी परसेंट मेजर सिटीज़ में है। तो ऐसे में क्या किया जाए, इसके लिए एग्जाम्पल दी गई है कुछ स्टेट्स की, जैसे कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, जे एंड के, जिन्होंने एक आइडिया स्टार्ट किया है जिसका नाम है A T L Sarathi, Atal tinkering lab Sarathi. Sarathi क्या होता है? मेंटोर, ठीक है। लॉर्ड कृष्णा क्या थे? अर्जुन के मेंटोर थे, राइट। तो उन्होंने क्या किया, एक क्लस्टर बनाया है एग्जिस्टिंग एटीएल्स का, ठीक है, जो कि एक गाइडेंस कमेटी देखेगी जिसमें स्टूडेंट्स, टीचर्स, प्रिंसिपल और कुछ मेंटोर्स उसमें शामिल रहेंगे। तो इसमें क्या होता है कि बीस तीस स्कूल्स का एक क्लस्टर बनता है जहां पर टू थर्ड जो है वो ठीक ठाक परफॉर्म करते हैं, लेकिन वन थर्ड जो है वो शायद थोड़ा सा स्ट्रगल कर रहे हो, ठीक है, वन थर्ड जो है थोड़ा सा स्ट्रगल कर रहे हो सकते हैं। तो इसमें क्या है कि क्योंकि जब सब लोग मिल के काम करते हैं, ठीक है, जब सब लोग मिल के काम करते हैं तो वही होता है कि जो प्रोसेसेस और लर्निंग्स मिलती हैं उससे ये पाया गया, ये एक्चुअली विटनेस किया गया कि जहां ये क्लस्टर्स बने, जहां पे एटीएल सारथी ये सिस्टम फॉलो किया गया, वहां पर नाइन्टी परसेंट इंस्टीट्यूशंस, वहां पर स्टूडेंट टीचर अटेंडेंस अच्छी है और एट्टी फाइव परसेंट काफी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि जो टू थर्ड्स अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं इनकी बेस्ट प्रैक्टिसेस से वन थर्ड जो स्ट्रगल कर रहे थे उन्होंने काफी कुछ सीखा, ठीक है। और इसमें जो है एटीएल सारथी, इसके भी चैलेंजेस हैं। चैलेंजेस ये हैं कि कुछ जो इंफ्रास्ट्रक्चर है स्कूल को दिया जाता है वो एक्चुअली स्कूल की ओनरशिप नहीं दी जाती, ठीक है। कि जैसे आपको, आप फर्ज करो कि जैसे हमारे स्कूल में ना, नहीं स्कूल नहीं कॉलेज में होता था आई थिंक, हाँ हमारा तो लेना देना नहीं था उसके साथ ज़्यादा, बट एक्चुअली ना जैसे टाटा मोटर्स है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग वालों के साथ ना एक टाटा मोटर्स एक लैब वहाँ पर मेंटेन करता था, तो वहाँ पर अगर कोई चीज़ ख़राब हो जाती थी तो हमें कहा जाता था कि इसको छेड़ना नहीं है, ये टाटा मोटर्स वाले आके ठीक करेंगे, राइट। या फिर जैसे when I was there in railway factory, ठीक है, जो वैगन्स बनाती थी, वहाँ पर हमारे पास सीएनसी मशीन्स होती थी जो ट्रेन्स के टायर की मैन्युफैक्चरिंग में लगी होती थी, तो वो मशीन्स होती थी शनाइडर की, ठीक है, या शनाइडर की ये मशीन्स लगी होती थी वहाँ पे, या क्रॉम्पटन की होती थी कुछ, राइट। तो वहाँ पर वही कहा जाता था कि ख़राब हुई तो उन्हीं की कंपनी का जो ट्रेंड व्यक्ति है वो आके ठीक करेगा। तो यहाँ पर क्या है, ओनरशिप नहीं है, ओनरशिप ना होने से ओनरशिप ना होने से ना यही चैलेंज आता है कि इंफ्रास्ट्रक्चर अगर खराब हो गया तो उसको ठीक करने में दिक्कत आ जाती है। तो ये कहते हैं कि जो टैक्स पेयर के पैसे से इन स्कूल्स में जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर है, अगर ओनरशिप दे दोगे, ठीक है, कम्युनिटी ओनरशिप दे दोगे, रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ती है, और अगर कोई चीज़ ठीक नहीं हो रही, स्कूल को पता होगा कि ये मेरी जिम्मेदारी है, तो वो चीज़ों को ठीक करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो ये एक एग्जाम्पल दी गई है कम्युनिटी ओनरशिप की, ठीक है। अब इसमें आपका जो होमवर्क है, आपने क्या क्या चीज़ें करनी है, ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स को सर्च करके थोड़ा सा इसको प्रिपेयर करोगे, who releases this particular index, right, क्या पैरामीटर्स हैं और इंडिया का रैंक क्या है, कुछ ब्रिक्स नेशन, राइट, कुछ जी ट्वेंटी नेशंस और कुछ और इंडिया के पड़ोसी मुल्क, इनका क्या रैंक है आसपास, वो भी सर्च करना है। दूसरी चीज़ अटल इनोवेशन मिशन, इसको प्रिपेयर करना है आपने। तीसरी चीज़ अटल टिंकरिंग, ये इसी को देखोगे ना तो अटल टिंकरिंग लैब्स, इसको भी सर्च कर लेना, ठीक है। तो ये मेन चीज़ें हैं, ये आपने सर्च करनी है from prelims point of view, ठीक है, from prelims point of view ये चीज़ आ जाएगी। Good Janidin Riya, who releases it, World Intellectual Property Organization, good. Ankit good, Lushna good. हाँ ये कुछ नाम है रेगुलरली दिखते हैं, ठीक है। It feels really great to connect with you, ठीक है। तो आज सेशन थोड़ा अलग था, राइट, तो मुझे do let me know कि कोशिश यही थी कि फन करते करते हम चीज़ों को सीखें, ठीक है, क्योंकि मैक्सिमम चीज़ें तो देखो यार मंथली कंपाइलेशन से भी आपको पता लग जाती हैं, लेकिन आपका पर्सपेक्टिव डेवलप होना बड़ा ज़रूरी है। जब तक पर्सपेक्टिव डेवलप नहीं होगा, जब तक इंटरलिंकेज करनी नहीं आएगी। अब देखो इन आर्टिकल्स में हमने कैसे इंटरलिंकेज की, हमने मराठा रिजर्वेशन की प्रॉब्लम को, which is actually a problem of polity and governance, इसको हमने सोसाइटी के साथ लिंक किया और हिस्टोरिकल जो हिस्ट्री है उसके साथ भी लिंक किया। तो G S one, G S two and जो Economy में ग्रीन रेवोल्यूशन का इम्पैक्ट कभी डिस्कस करने पे आ गया, ध्यान से सुनिए सब लोग, अगर ग्रीन रेवोल्यूशन के कॉन्सिक्वेंसेस या इंपैक्ट पर क्वेश्चन आ गया तो आज की जो रिजर्वेशंस की डिमांड उठ रही है, क्या इसको रिलिंक कर सकते हो आप ग्रीन रेवोल्यूशन के साथ? बिल्कुल हो सकता है। ग्रीन रेवोल्यूशन में इसका बिल्कुल इस्तेमाल किया जा सकता है कि ये भी एक कॉन्सिक्वेंस ही है कि लैंड होल्डिंग का size is very necessary, but with every subsequent generation divide होता गया और रिजर्वेशन की डिमांड आज की डेट में उठ रही है, सोशल अनरेस्ट हो रही है, right, and various other things. Sociology students को ग्रीन रेवोल्यूशन एक प्रॉपर टॉपिक करेंगे, ठीक है। और जहाँ तक बात है सेकंड आर्टिकल की, International Relations, तो उसमें देखो हमने मजाक <laughs> मजाक किया काफ़ी हद तक, बट हाँ पाकिस्तान में चल रही जो जियो पॉलिटिक्स, पाकिस्तान की इंटरनल पॉलिटिक्स जो है उसका इंडिया को, को किस तरह से देखना चाहिए और क्या उसका आगे पीछे निकलता है, ठीक है, कॉन्सिक्वेंसेस क्या निकलते हैं, उसके बारे में हमने समझा। तो आईआर Economy के साथ लिंक होता हुआ नजर आया वहाँ पे। और ये जो लास्ट आर्टिकल है, ठीक है, ये आर्टिकल में, इस आर्टिकल में क्या है, इस आर्टिकल में Social issues कह सकते हैं हम, इतना नहीं, Governance जरूर कह सकते हैं, क्योंकि Governance में ना गवर process of governance is incomplete without people's participation, without communities participation, उसको बहुत बढ़ चढ़कर ये आर्टिकल बता रहे हैं, ठीक है। सेकंड पॉइंट, ये चीजें जब सर्च करोगे काफी सारा प्रीलिम्स की तैयारी हो जाएगी आपकी, ठीक है। और <clears throat> थर्ड चीज है <clears throat> Economy में आईपीआर एक टॉपिक है, इंटेलेक्ट आईपीआर इश्यूज नाम का एक टॉपिक है, ठीक है। इनोवेशन इन इंडिया, ये एक इशू है इंडिया में कि यहाँ पर इनोवेशन में अभी भी हम पीछे हैं, फोर्टियथ रैंक, ठीक है। Economy जीडीपी की टर्म्स में हम टॉप फाइव, टॉप थ्री, ठीक है, फाइव ट्रिलियन बनने का सपना देख रहे हैं, लेकिन इनोवेशन में अभी भी फोर्टियथ रैंक। इनोवेशन में टॉप टेन में आना चाहिए इंडिया को, तब मजा आएगा। हाँ, गुड राघवेंद्र, राघवेंद्र ने इंक्लूसिव सोसाइटी कह के लिंक कर दिया इस टॉपिक को GS1 के साथ। इनोवेशन से और कम्युनिटी पार्टिसिपेशन से we can ensure inclusive growth, inclusive society, inclusive innovation and the benefits also will be inclusive. Really great. तो ये चीजें लिंक करनी है and that is a purpose of editorials, ठीक है। तो I hope ये चीज अच्छी लगी आपको। बाकी हम कल के सेशन में <clears throat> थोड़ा प्री ओरिएंटेशन में भी एक्सप्लेन्ड के आर्टिकल्स को भी देखेंगे। अब वही बात है, थोड़ा इस तरह से चीज़ें करने में थोड़ा सा समस्या लग जाती है, बट एनीवेज ठीक है, कल थोड़े और आर्टिकल्स हम डिस्कस करेंगे। मुझे पता है कार्ट सेल थेरेपी आपके साथ डिस्कस करना है, वो हो जाएगा, don't worry about that, right. जाने से पहले देखो दोस्तों, हमारा जो बैच थ्री, ठीक है, फाउंडेशन बैच थ्री, इसकी क्लासेस स्टार्ट होने वाली हैं। जिन लोगों ने लेट ज्वाइन किया उनको रिमाइंडर दे दूं कि do join this batch if you want to prepare seriously and sincerely for UPSC. Process थोड़ा कॉम्प्लिकेट हो गया है और जैसा मैंने बताया कि कम्युनिटी ओनरशिप से, कम्युनिटी लर्निंग से चीज़ें सरल हो जाती हैं और अच्छे से काम एग्जीक्यूट हो जाता है। तो यहाँ पर भी एक स्पेस दी जाती है जिसमें कि आपको UPSC की सबसे बड़ी प्रॉब्लम, सिलेबस का दायरा नहीं समझ आता, सिलेबस के दायरे को समझते हुए हम चीज़ों को कवर करते हैं, राइट। दूसरा, इसमें जब लाइव क्लासेस होती हैं तो सभी लोगों के डाउट्स आ जाते हैं, राइट। हो सकता है आपका डाउट हो, हो सकता है ना हो, लेकिन किसी और का हर क्लास में बोला गया, आपको लगा हाँ यार बात तो सही है, फैकल्टी ने समझा दिया, तो एक स्टेप आगे सेल्फ स्टडी में ये चीज़ मिस हो जाती है, ठीक है। तो ये चीज़ का फायदा होता है, ठीक है। ऑनलाइन वर्सेस ऑफलाइन में दोस्तों मैं बहुत वेरी सिंसियरली वेरी ऑनेस्टली मैं आपको बता रहा हूँ कि ऑफलाइन के मुकाबले ऑनलाइन UPSC प्रिपरेशन का ज़्यादा फ़ायदा है। मैं इसलिए नहीं कह रहा कि मैं ऑनलाइन इंस्टीट्यूशन के साथ जुड़ा हुआ हूँ, लेकिन actually I very strongly believe this. अब मैं अपना याद करता हूँ ना, पहले दो अटेम्प्ट जो ख़राब किए थे उसमें ऑफलाइन इंस्टीट्यूशन में ना लगता है कि हम बड़ी मेहनत कर रहे हैं, चार छः जनों का ग्रुप बना के ग्रुप डिस्कशन कर रहे हैं, उससे निकलता कुछ नहीं है, सिर्फ टाइम वेस्ट होता है। चाय पीते थे, समोसे खाते थे, आने जाने में इतना टाइम वेस्ट, राइट। क्लास का माहौल ही अलग होता था कि तीन घंटे में वहां पर टीचर भी एक डेढ़ घंटा बक समझ जाओ क्या वो वो चीज़ चलती थी, ठीक है, वो चीज़ें होती थी। लेकिन ऑनलाइन में नो नॉनसेंस एटीट्यूड के साथ टीचर भी पढ़ाता है, फैकल्टी फैकल्टी भी पढ़ाता है, स्टूडेंट भी पढ़ते हैं, तो इसका फ़ायदा एक्चुअली है, ठीक है। तो ये इसका यहाँ पे फ़ायदा हो गया। इसमें आपको मेंटरशिप मिलती है, आंसर इवैल्यूएशन आपकी होती है, डेली जो हम एक क्वेश्चन देते हैं उसका आंसर चेक हो जाता है, वीकली रिविजन टेस्ट, और क्योंकि ये कॉम्प्रिहेंसिव बैच है तो प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज, प्रीलिम्स का क्रैश कोर्स, मेंस की टेस्ट सीरीज, मेंस का क्रैश कोर्स और इंटरव्यू गाइडेंस, ये सारी चीज़ें इसमें आपको मिलेंगी। बुक्स इंक्लूडेड नहीं है, वो आप सेपरेटली ले सकते हैं, बट I believe आप लोग वैसे भी स्टैंडर्ड बुक्स को फॉलो करते हैं तो उससे आपको काफ़ी फायदा मिलेगा। CSLIVE कोड लगाने से मैक्सिमम डिस्काउंट है। जल्दी मिलते हैं आपसे क्लासेस में। See you soon there and my best wishes and prayers.